सवाल ही जवाब है नेटवर्क मार्केटिंग में हा तक कैसे पहुँचे मिस्टर एलन पीज द्वारा लिखी गई यह किताब नेटवर्क मार्केटिंग वेफ साइग करने वाले लोगों के लिए सफलता पाने के लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकती है परिचे एलन पीज बॉडी लेंग्विज पर वर्ल्ड के सरवादिक प्रसिद्ध विशिशग्य है उनकी प्रसिद्ध पुस्तक बॉडी लेंग्विज तैंतीत भाषाओं में 40 लाग प्रतियों से अधिक भी की है टीवी सीरियल में 10 करोड से अधिक दर्शकों ने उनका बॉडी लेंग्विज पर आधारित कारकरम देखा है वे 5 बेस्ट सेल्स के लेखक हैं इनमें से एक वाइ में डॉन्ट लिसन एन वुमन कांट रीड मैप्स उन्होंने बारबरा पीज के साथ लिखी है सवाल ही जवाब है कोश्चन्स आर दा आंसर में एलन पीस पहली बार नेटवर्क मार्केटिंग में प्रयुक्त सरवादिक उलेकनिये तकनीकों को समझाते हैं सरल तकनीकों, आजमाय हुए नुस्खों और शशक्तर रनीती के द्वारा आप यह सीख सकेंगे कि किस तरह आप अपने नेटवर्किंग वेफसाय को उस शिकर तक ले जाएं जिसकी आपने सपना में भी कलपना नहीं की होगी यह पुस्तक कम महनत से अधीक अमीर बनने के नुस्खे बताती है अगर आप नेटवर्किंग वेफसाय में नहीं है तो भी इससे आपको लोगों को समझने और समझाने की बहुमुल तकनीके सीखने को मिलेंगी प्रस्तावना ल्यूक और मिया ल्यूक एक विल्डर था वो चाता था कि उसका बिजनस सफल हो जाए उसने ठान लिया था कि वो अमीर बनकर ही दिखाएगा उसकी पत्नी मियां एकाउंटेट थी और उसकी कंपनी में ग्रहाक उसे पसंद करते थे एक दिन उसके पडोसी माटी ने उन्हें अपने घर पर आयोजित एक बैठक में बुलाया बैठक में उन्हें एक व्यावसाइक आवसर के बारे में जानकारी दी जाने वाली थी मार्टीन ने हाला कि उन्हें विस्तार से कुछ नहीं बताया था पर चुकि बैठक कुछ ही दूरी पर होने वाली थी और वे लोग मार्टीन को पसंद करते थे इसलिए उन्होंने वहाँ जाने का फैसला किया इसके लावा उनके जाने के पीछे यह कारण भी था कि इसी बहाने कई नई पड़ोसियों से भी मुलाकात हो जाएगी जैसे जैसे मीटेंग की कारवाई आगे बढ़ने लगी लिउक और मिया के आश्चर का पारा भी बढ़ता चला गया उन्हें अपनी आखों और कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि उन्हें एक नेटवर्क मार्केटिंग योजना के बारे में बताया जा रहा था जिसे अपनाने से उन्हें आर्थिक सुतंता मिलना तो तै था साथ ही वे बेहत अमेर भी बन सकते थे वे कुछ समय तक दिन रात इसी योजना के बारे में बाते करते रहे उन्होंने जल ही शुरुआत करने का फैसला किया क्योंकि उनकी सोच यह थी निश्ची थी जिसने भी हमारी तरह यह योजना समझी है वह हर वेक्ति इसमें शामिल होना चाहेगा परन्तु यह उतना आसान नहीं था जितना उन्होंने सोचा था हर वेक्ति योजना के बारे में उनके जितना उत्साहित नहीं था कुछ लोग तो योजना के बारे में जानकारी लेने के लिए आयोजित बैठक में भाग लेने के लिए आय ही नहीं यहां तक कि उनके कई करीबी दोस्त ने भी उन्हें अपॉइंटमेंट देने से इनकार कर दिया इसके बावजूद वे धीरे धीरे एक सफल व्यवसाय बनाने में काम्याब हुए लेकिन यह सब इतनी तेजी से नहीं हुआ जितनी उन्हें उम्मीद थी ल्यूक ने मिया से कहा अभी तो हम लोगों को अपनी योजना में शामिल करने के लिए लगातार प्रेरित कर रहे हैं कल्पना करो कि हमारी जगा यही लोग हमें यह बता सकें कि वे नेट्वर्क मार्केटिंग में क्यों शामिल होना चाहते हैं काश ऐसा कोई रास्ता होता ऐसा रास्ता है और यह पुस्तक आपको वही रास्ता दिखाएगी नेट्वर्क मार्केटिंग में शामिल होते समय अधिकतर लोगों को सबसे बड़ा डर यह होता है कि उन्हें उचाई पर पहुँचने के लिए अधिक सफल सेल्समेन बनना पड़ेगा हमारा उद्देश इसी डर को दूर करना है इस पुस्तक में एक सरल पद्दिती बताई गई है जो आपको वह रास्ता दिखाएगी जिसमें आप नए लोगों को अधिक सरल्ता से शामिल कर सकेंगे इसमें कोई दाव पेच या छलकपट नहीं है इसमें कुछ तकनीके हैं कुछ सिदान्त हैं जो निश्चित रूप से काम करेंगे बशर्ते की आप काम करें मैंने ये पुस्तक क्यों लिखी जब मैं पहली बार 1980 में नेटवर्क मार्केटिंग से परिचित हुआ तो मैं आश्चर चकित था कि इसमें सफल होने की कितनी संभावना है और कितने अवसरते जो सरल थे, कानूनी थे, नैतिक थे, आनंदाई थे और अमीर बनाने वाले थे यह तो अमीर बनने की एक पद्धती थी इससे दस साल पहले मैं सूचना प्रसारण और विक्रे तकनिकों के संबंद में विकास और शोध करने में जुटा हुआ था जिनके द्वारा किसी भी बड़ी कंपनी की आमदनी को कई गुना बढ़ाया जा सकता था और लोग लगपती बन सकते थे मैंने सोचा वाह यदि मैं इन अत्यधिक सफल तकनिकों का प्रयोग नेटवर्क मार्केटिंग में कर सकूँ तो आशास्तीत परिणाम प्राप्त होंगे यब उस तक नेटवर्क मार्केटिंग के उन तकनिकों को अपनाने संशोदित करने परिच्छित करने और प्रयोगत करने का परिणाम है आप पाएंगे कि इन तकनिकों को सिखाना बहुत सरल है और आप इन्हें अपना कर आप सफलता की उस राह में सरलता से चल सकते हैं जिस पर आज आप ही की तरह हजारों लोग चल रहे हैं और इसके बारे में खाद बात यह है कि आपने आज तक जो भी सीका है उसमें जरा भी बदलाओ लाने की आवशक्ता नहीं है लबग दो घंटे तक पढ़ने और निश्टा पुन अभ्याश करने से आप अपने बिजनिस को इतना बढ़ा सकते हैं कि आप खुद ही हैरान हो जाएंगे वादा इस पद्दती के साथ मेरी और से वादा भी है जो आप इस पुस्तक में पाएंगे अगर आप इस तकनीक को दिल में उतार लें और पहले चौदा दिनों तक एक भी शब्द न बदले तो मैं वादा करता हूँ कि आपको कल्पनातित परिणाम प्राप्त होंगे यह बहुत बड़ा पक्का वादा है है ना पर आप यह न बूलें कि यह हम दोनों के बीच हुआ समझोता है मैं आपसे बदले में यह वचन लेना चाता हूँ कि आप अभ्यास करेंगे अभ्यास करेंगे अभ्यास करेंगे जब तक आप इन चब्दों को नीद में न दोराने लगें अगर मगर हो सकता है इस तरह के बहाने को छोड़ दें और इस तकनीक को पूरी इमानदारी और लगन से आत्मसाथ करने में जुट जाएं इस तरीके से यह तकनीक इस्थाई रूप से आपकी हो जाएगी मैं कई व्यवसाई कंपनियों में सलहकार या भागिदार रह चुका हूँ और यह तकनीक अपना कर उन्होंने लाखो करोडो डॉलर कमाये हैं हजारो नए सदस्यों को अपनी कंपनी से जोड़ा है और अपनी आमदनी को 20 प्रतिशत, 50 प्रतिशत, 100 प्रतिशत, 500 प्रतिशत और 1000 प्रतिशत तक बढ़ाया है यह अतिश्योक्ति पुन दावा नहीं है, जो भी आप यहां सीखेंगे, वह आपकी जिंदगी बदल कर रख देगा पर इसके लिए आपको इस पद्दिती को पूरी तरह से अपनाना होगा अगर आप सहमत हों, तो जोर से और अभी हां कहें अगर आपने जोर से हां नहीं कहा, तो इस अध्याय को फिर से पढ़ना शुरू करें टिपणी, पुस्तक में जहां भी पुरुषवाचक शब्दों का प्रयोग किया गया है वह पुर्शों वह महिलाओं दोनों के लिए हैं अगर लिंग भिनता के अनुसार व्यवहार बदलते हैं, तो उसका प्रिथक उलेक किया जाएगा आपकी प्रस्तुती दमदार कैसे बन सकती है किस तरह से मिलने का समय लिया जाए और किस तरह से अपनी व्यवसाई की योजना प्रस्तुत की जाए इन विश्यों पर कई अच्छी पुस्तकें और टेप उपलब्द हैं इसलिए इस पुस्तक में इन विश्यों पर अधिक विस्तार से नहीं लिखा गया है यह पुस्तक आपको बताएगी कि आपको क्या करना है, क्या कहना है और किस तरह से कहना है ताकि आमने सामने की चर्चा में हाँ सुनने को आपको अधिक अवसर मिल सके यहां दी गई जानकारी का उद्देश है कि आपकी प्रस्तूती दमदार बनाई जाए और आपके वर्तमान ग्यान में बिना किसी परिवर्तन के ऐसा किया जाए इसी कारण इस पुस्तक में सबसे अधिक जोर दूसरी कुंजी सही बटन खोजे पर दिया गया है काम आने वाली तकनीकों को न बदले उन्हें दमदार बनाए जीवन की अधिक्तियर वस्तूओं की तरह बहुत से लोग इस खंड के आरंब में दिये गए चित्र को देखकर इसका इसपस्ट अर्थ समझ पाते हैं अप्रसिचित आंक के लिए यह असंबंद रेखाओं की सिर्फ एक श्रिंखला है जिसका कोई अर्थ नहीं निकलता पर जब आप रिखाओं या लाइनों के बीच को पढ़ने की कला सीख लेंगे तो आप महसूस करेंगे कि आपको इसका अर्थ जानने के लिए अपने दृष्टी कौन को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा और इस पुस्तक के माध्यम से हम आपको यही करना सिखाना चाते हैं इस पृष्ट को थोड़ा सा जुका कर नियून कोण बनाएं और अपने से थोड़ा दूर रखकर एक आँख बंद करके इस ध्यान से देखें सफलता के पाँच सुरणीमनियम 11 साल की कम उम्र में मुझे मेरा पहला काम सौपा गया मेरे स्काउट ट्रूप के लिए एक हॉल बनाने वाला था इसके लिए पैसे जुटाने के उद्देश से मुझे घरेलू काम में आने वाले स्पंज बेचने का काम दिया गया स्काउट मास्टर एक वरिद और समझदार वेक्ति थे और उन्होंने मुझे एक रहस्य बताया जिसे मैं परिणाम का नियम कहना चाहूँगा मैं इस नियम के अनुसार जीवन पर चला हूँ और मैं यह निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि जो भी इसका अभ्यास करेगा वो इसके अनुसार चलेगा वो अन्तत अवस्य ही सफल होगा मैं आपको यह नियम उसी तरह बताऊंगा जिस तरह यह मुझे बताया गया था सफलता एक खेल है आप जितना अधिक बार इसे खेलेंगे उतनी ही अधिक बार जीतेंगे उतनी ही अधिक सफलता से आप इसे खेल सकेंगे इस नियम को Networking में अपनाए अगर आप ज्यादा लोगों को अपनी योजना में शामिल होने का आमंतरन देंगे तो ज्यादा लोग आपके साथ शामिल होंगे नियम पहला ज्यादा लोगों से मिले यह सबसे महत्वपूर नियम है जिसके पास भी सुनने को फुरसत हो उससे बाते करना शुरू कर दें इस मामले में घमंडी या बहाने बाज न बने जो अच्छे संभावित ग्रहकों को छाट कर नकारने का प्रयास करता हो अगर संभावित ग्रहकों की सूची पर नजर दोड़ाते वक्त आप यह सोचने लगें यह ज्यादा उम्र वाला है यह ज्यादा युवा है यह ज्यादा अमीर है यह ज्यादा गरीब है यह ज्यादा दूर रहता है यह ज्यादा स्मार्ट है आदी आदी तो समझ लें कि आप असफलता के मार्ग पर जा रहे हैं अपने बिजनस को जमाने की शुरुआती दौर में आपको हर एक से बात करने की जरुवत है क्यूंकि आपको अभ्यास की जरुवत है जब आप अपने वैफसाय के बारे में हर एक से बात करते हैं तो औसत का नियम यह सुनिश्चित करता है कि आप सफल होंगे सवाल सिर्फ यह रह जाता है कि आप कितने सफल होंगे आपके बिजनस में ऐसी कोई समस्या नहीं है जो आपके गतिवीधी या सक्रियता में वृद्धी से न सुलच सके अगर आप अपनी जिन्दगी की दिशा के बारे में चिन्तित हों तो बस आप अपने प्रस्तूतियों की संख्या को दुगना कर दे अगर आपका वैसा इतनी चेदी से नहीं बढ़ रहा है जितनी आप चाहते हैं तो आप कुछ न करें सिर्फ अपनी सक्रियता बढ़ा दे बड़ी हुई सक्रियता आपकी अधिकतर चिन्ताओं का अच्चू किलाज है हर किसी से बात करें यह पहला नियम है नियम दो ज्यादा लोगों से मिले लोगों को फोन करते रहें हो सकता है कि आप शहर के सबसे बढ़िया प्रस्तूत करता हो पर अगर आप पर्याप्त संभावित ग्रहकों से नहीं मिलते हैं तो आप अपने बिद्दस में जादा सफल नहीं हो सकते हो सकता है कि आपकी वेशभूसा बढ़िया हो आपका वेक्तित सरहानी हो लेकिन अगर आपके प्रस्तूतियों की संख्या जादा नहीं है तो आपका प्रदशन सामान्य ही रहेगा इसलिए हर एक से मिलें, हर एक से बात करें नियम 3. जादा लोगों से मिले नेटवर्क में मौझूद अधिकतर लोग इस बिद्नस में केवल धर्रे पर ही चलते रहते हैं और अपनी पूरी छमता का दोहन नहीं कर पाते वे सोचते हैं कि ऐसा उन संभावित गराहकों के कारण होता है जिने वे राजी नहीं कर पाते पर यह सच नहीं है, सच तो यह है कि ऐसा उन संभावित गराहकों के कारण होता है जिने वे मिल नहीं पाते आप जादा तर लोगों से मिल कर अपनी बात करते रहें अगर आप इन पहले तीन नियमों के अनुसार चलेंगे तो इसमें जरा भी संदे नहीं है कि आप आशतित सफलता प्राप्त कर लेंगे नियम चार आसत के नियम का प्रयोग करें आसत का नियम जीवन के हर छित्र में सफलता दिलाता है इसका मतलब है कि अगर आप किसी काम को बार बार एक ही धंग से करते हैं और परिस्थितियां समान रहती हैं तो आपको मिलने वाले परिणाम भी हमेशा एक से ही होंगे उधारण के तौर पर एक डॉलर की पोकर मशीन का औसत भुकतान लगभग 10 अनुपात एक होता है अगर आप 10 बार बटन दवाते हैं तो आप कुल मिलाकर 60 सेंट से लेकर 20 डॉलर के बीच की रकम जीतते हैं 20 डॉलर की जीत के आपके अवसर 118 अनुपात एक है इसमें किसी दक्षता या कुशलता की जरुवत नहीं है मशीनों को तयार ही इस तरह से किया जाता है कि वे औसत या प्रतिशत के हिसाब से भुकतान करें बीमा व्यवसाय में मैंने एक अनुपात 56 की औसत से खोज की इसका मतलब यह था कि अगर मैं सडकों पर जाकर यह नकरात्मक सवाल पूछूँ क्या आप अपने जीवन का बीमा नहीं कराना चाते तो 56 में से एक वेक्ति मुझे बीमा कराने के लिए तयार हो जाएगा इसका अर्थ यह है कि अगर मैं एक दिन में 168 बार यही सवाल करूँ तो मैं दिन में 3 बार सफल हो सकता हूँ और विक्रे करते हूँ कि चोटी के 5 प्रतिशत लोगों में जगा बना सकता हूँ अगर मैं किसी सडक के कोने पर खड़ा होकर हर आने जाने वाले से यह कहूँ क्या आप नेटवर्किंग बिदनस में मेरे साथ शामिल होना चाहेंगे तो औसत का नियम निश्चित रूप से आपको परिणाम देगा शायद 1 अनुपाद 100 जवाब हाँ होगा याद रखें औसत का नियम हमेशा काम करता है जब मैं छोटा बच्चा था और घरगर जाकर 20 सेंट में घरिलू स्पंज बेचता था तो मेरा औसत था 10 अनुपाद 7 अनुपाद 4 अनुपाद 2 मैं शाम 4 बज़े से 6 बज़े तक जिन 10 दरवाजों को खटखटाता था उनमें से 7 दरवाजे ही खुलते थे उनमें से भी केवल 4 लोग ही मेरी प्रस्तूती सुनते थे और मात्र 2 लोग ही स्पंज खरीदते थे इस तरह से मैं 40 सेंट कमा लेता था जो 1962 में अच्छी खासी रकम थी खास कर 11 वर्षिय लड़के के लिए मैं 1 घंटे में आराम से 30 दरवाजों को खटखटा सकता था और इस तरह 2 घंटे की अवधी में मैं 12 स्पंज बेच लेता था जो 2.40 डॉलर के बराबर रकम थी चूंकि मैं जान चुका था कि औसत का नियम किस तरह काम करता है इसलिए मुझे इन 3 दरवाजों की चिंता कभी नहीं होई जो नहीं खुले नहीं उन 3 लोगों के बारे में चिंता होई जिन्होंने मेरी बात नहीं सुनी नहीं उन 2 लोगों के बारे में चिंता होई जिन्होंने मेरा सामान नहीं खरीदा मैं तो बस इतना जानता था कि अगर मैं 10 दरवाजों पर 10 तक दूँगा तो मैं 40 सेंट कमा लूँगा इसका मतलब यह था कि हर बार जब मैं दरवाजे पर 10 तक दूँगा तो मैं 4 सेंट कमाऊंगा इसके बाद चाहे जो भी हो औसत का यह नियम मेरे लिए एक प्रभावशाली और प्रेणा दायक शक्ती था 10 दरवाजों पर 10 तक दो और 40 सेंट कमाऊ सफलता सिर्फ इस बात में छुपी हुई थी कि मैं कितनी जल्दी इन दरवाजों पर दस्तक दे सकता हूँ अपने अनुपाद का रिकॉर्ड रखें औसत का रिकॉर्ड रखना और अपनी बिक्री के आंकडों का रिकॉर्ड रखना एक शक्ती दायक प्रेणा शुरोत था जल्दी ही मैंने इस बात की परवाह करनी छोड़ दी कि मेरे दरवाजे खटकटाने पर किसने दरवाजा नहीं कोला किसने मुझे देखने के बाद मेरी बातों को नहीं सुना या किसने मेरी बात सुनने के बाद मेरा सामान नहीं करदा जब तक मैं बहुत सारे दर्वादे खटकटाता था और अपनी बात कहने का प्रयास करता था मैं सफल था इस तरह से मैं आशुस्त रह सकता था और दर्वादों पर दस्तक देने में मुझे आनन्द आने लगा औसत और आकडों का रिकार्ड रखने से आप सकारात्मक बनते हैं और अपने लक्ष तक पहुंच सकते हैं यह न केवल आपकी प्रेड़ना का सतत शोत है बलकि नकारे जाने को सहजता से लेने की कुझी भी है जब आप अपने औसत पर ध्यान रखते हैं तो आपको बाकी बातों की खास चिंता नहीं होती तब आप जितनी जल्दी संभव हो अगली मुलाकात करने के लिए प्रेरित होते हैं औसत के नियम को समझे बिना आप केवल इतना ही सोच सकेंगे की आगे क्या होगा अगर कोई ना कह देगा तो आप निराश हो सकते हैं अगर कोई दर्वाजा नहीं खोलेगा तो आप उदास भी हो सकते हैं पर अगर आप औसत के नियम को समझ लेते हैं और इसे स्विकार कर लेते हैं तो ऐसा नहीं होता आप अपनी मुलाकातों, प्रस्तूतियों, नए सदस्यों के आकड़ों को सामने रखते हुए औसद के अपने आकड़े खुद विक्सित कर सकते हैं 9 डालर की पोकर मशीन जब मैं किशोर रवस्ता में था, तो मेरे पास एक सायं कालिन कार्य था मैं बरतन, चादर और कंबल बेचा करता था तब मेरा अनुपाद था 5, अनुपाद 3, अनुपाद 2, अनुपाद 1 मैं 5 संभावित लोगों को फोन लगाता था उसमें से 3 मुझे मिलने का समय देते थे उन में से भी केवल दो के सामने मुझे अपनी बात कहने का अफसर मिलता था क्यूंकि तीसरा वेक्ती या तो अपाइटमेंट कैंसल कर देता था या सुनता ही नहीं था या ऐसी कोई आपत्ती उठा देता था जिसे दूर करना मेरे बस में नहीं होता था इस तरह केवल दो ही लोग मेरी बात सुनते थे और उन दो में से एक मेरा समान खरीद लेता था और इस तरह मैं 45 डॉलर कमा लेता था इस तरह मैं जिन 5 लोगों को फोन करता था उन में से मुझे अंततह 45 डॉलर का कमिशन मिल जाता था जो एक तरह से 9 डॉलर प्रती फोन था इसका मतलब यह था कि फोन पर हुई हर हां का अर्थ 15 डॉलर था चाहे वे मेरा समान खर दें या ना खर दें चाहे वे मुझसे मिले या ना मिले और इस बात से भी कोई फर्क नहीं पड़ता था कि वे मुझसे क्या कहते हैं वाह यह कलपना से परे था मैंने एक बड़ी सी तक्ति बनाई जिस पर 9 डॉलर लिखकर मैंने उसे अपने टेली फोन के पास रख दिया हर उस वेक्ति से जो मेरे फोन का जवाब देता था मुझे 9 डॉलर मिलते थे हर उस वेक्ति से जो मुझसे मिलने के लिए हां कहता था मुझे 15 डॉलर मिलते थे इसका अर्थ यह था कि मैं अपनी तक्दीर खुद बना रहा था ऐसे बहुत से सेल्समें थे जिन्हें अगर संभावित ग्राहक ना कह देता था तो वे निराश हो जाते थे पर मैं उनमें से नहीं था इसलिए मैं जल्दी ही अपनी कंपनी का नंबर वन सेल्समें बन गया पांच अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक के मेरे औसत का आर्थिक अनुवाद फोन कॉल नो डॉलर अपोइंटमेंट पंदरा डॉलर प्रस्तूती 22.50 डॉलर बिक्री 45 डॉलर मैंने उन लोगों की खोज कभी नहीं की जो मुझसे सामान करे दें मेरा प्रमुख्य लक्ष तो केवल संभावित ग्रहकों को फोन करते रहना था यही सफलता की कुझी है ने वित्रकों की खोज में न जाएं बलकि उन संभावित ग्रहकों को खोजें जो आपकी प्रस्तूती को सुनना चाहें औसत का नियम आपके लिए बाकी का काम करेगा बड़ी सफलता कैसे पाएं 20 साल की उम्र में मैं सेल्समेन के रूप में बीमा कंपनी वेवसाय में आया 21 साल की उम्र में मैं सबसे कम उम्र का वेक्ति था जिसने अपने पहले साल में ही 10 लाख डॉलर से ज़्यादा का बीमा बेचा था और जिसे मिलियन डॉलर राउंड टेबल में शामिल किया गया था मेरा औसत था 10 अनुपाद 5 अनुपाद 4 अनुपाद 3 अनुपाद 1 मेरा फोन का जवाब देने वाले हर 10 संभावित व्यक्तियों में से 5 मिलने के लिए तयार हो जाते थे उन में से एक मिलना कैंसल कर देता था और मैं सिर्फ 4 से ही मिल पाता था उन 4 में से किवल 3 लोग ही पूरी तरह से मेरी प्रस्तूती सुनते थे और उन में से भी एक ही मेरा सामान खरीटता था और इस तरह मैं 300 डॉलर कमा लेता था मेरा पूरा ध्यान इस बात पर रहता था कि 5 लोग मुझसे मिलने के लिए हा कह दे मेरा ध्यान उन संभावित ग्रहकों पर केंदरित नहीं था जो मुलकात के लिए आय ही नहीं या जिनोंने मेरी प्रस्तूती सुनी ही नहीं या उन दो लोगों पर जिनोंने मुझसे कुछ खरीदा ही नहीं ये घटना है तो खरिदार को ढूणने का केवल एक जरूरी हिस्सा थी वास्तों में अगर कोई संभावित ग्रहक मिलने के लिए नहीं आता था तो मुझे खात बुरा नहीं लगता था क्यूंकि मेरी योजना के अनुसार मैं यह पहले ही मान चुका था कि एक व्यक्ति मिलने के लिए नहीं आएगा जब भी ऐसा होता था तो भी मैं प्रति व्यक्ति 60 डॉलर तो कमा ही लेता था आप अंको के वेवसाय में हैं मैं जानता था कि अगर 10 लोग फोन का जवाब देते हैं तो उनमें से 5 मुझसे मिलने के लिए तयार हो जाएंगे और अंतता मुझे 300 डॉलर का कमिशन मिलेगा इस तरह हर उस संभावित ग्रहक से जो मेरे फोन का जवाब देता था मुझे 300 डॉलर मिलते थे 10 अनुपाद 5, अनुपाद 4, अनुपाद 3, अनुपाद 1 के मेरे औसत का आर्थिक अनुपाद फोन कॉल 30 डॉलर अपोइंटमेंट 60 डॉलर प्रस्तूती 75 डॉलर पून प्रस्तूती 100 डॉलर बिक्री 300 डॉलर 21 साल की उम्र में मेरे पास स्वेम का घर था नए मोडल की मस्रिज बेंचकार थी और मैं बड़ी शान से रहता था सवाल के वल इतना ही था कि मैं फोन पर किस तरह 5 लोगों से अपोइंटमेंट के लिए हा करवाता हूं नियम पाँच अपना औसत सुधारे बीमा वैफसाय में मैं जानता था कि हर बार जब मैं फोन गुमाता था और किसी से बात करता था मुझे 30 डॉलर मिलेंगे फिर भी 10 टेलिफोन कॉल के बदले 5 अपोइंटमेंट का मेरा अनुपात मेरी राय में खास अच्छा नहीं था क्योंकि इसका मतलब था कि मैं अपने बहुत सारे संभावित ग्रहकों को गवा रहा था मुझे जरुवत थी अपोइंटमेंट हासिल करने की एक ऐसी पधती जो हर 10 कॉल में से कम से कम 8 अपोइंटमेंट दिला सके इसका मतलब यह था कि मुझे संभावित ग्रहकों की तलाश में उतनी कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्यूंकि मैंने उन्हें फोन पर इतनी जल्दी जल्दी नहीं गवा दिया मुलकात से प्रस्तूती के मेरे 5 अनुपाचार के अनुपात का यह मतलब निकलता था कि मेरे संभावित खरीदारों में से 20 प्रतीशत मुझसे नहीं मिल रहे हैं मैं इस कमी को ज्यादा अच्छे संभावित ग्रहाकों को होन करके दूर कर सकता था इसी तरह प्रस्तूती से पूर्ण प्रस्तूती के मेरे औसत 3 अनुपात एक में भी सुधार की गुंजाईश थी परन्तु मैं फिर भी जानता था कि अगर मैंने कुछ भी नहीं बदला तो भी मैं हर बार फोन गुमाने पर 30 डॉलर कमा ही लोगा औसत का नियम आपके लिए हमेशा काम करेगा अनुपात का ध्यान रखने से आप पूरे सचेत रहते हैं क्योंकि अनुपात आपको बताता है कि आप में सुधार की गुणजाईस कहा है और आप कितने सफल हो सकते हैं अनुपात आपको उन कारियों पर ध्यान देने के लिए प्रेडित करता है जिन से परिडाम मिलते हैं न कि इस बात पर कि आगे क्या होता है नेटवर्किंग व्यसाय में औसत मैं नेटवर्क मार्केटर्स को सत्तर के दसक से प्रसिक्षन दे रहा हूँ और मैंने उन लोगों और संगटनों के परिडाम इखटे किये हैं जो सफलता के शिखर पर है नेटवर्क मार्केटिंग का सामान्य औसत है 10, अनुपाद 6, अनुपाद 3, अनुपाद 1 अगर 10 संभावित ग्रहक आपकी प्रस्तूती को सुनते हैं तो उन में से 6 इसे लेकर रोमान्चित हो जाते हैं और कहते हैं कि वे इस बिजनस को शुरू करना चाहते हैं उन में से आदे ही वास्तों में बिजनस शुरू करते हैं और इन 3 में से किवल एक ही सफल हो पाता है दूसरा गुमनामी में खो जाता है और तीसरा किवल कंपनी के सामान खरीता रहता है तो इस तरह दस लोगों में से किवल एक ही वेक्ती दिर्ग कालिन वितरक बन पाता है अब बढ़ें सवाल पर बिजनस के बारे में दस लोगों से बात करने में आपको कितना समय लगता है इस सवाल का जवाब आपकी विकास दर्थ तै करेगा जीवन बिमा वियसाय में हर एक ने दस लाग का बिमा बेचा है फरक सरिप इतना है कि कुछ लोग ने इसमें औरों से अधिक समय लगाया है कुछ ने तीन से पांस सालों में ऐसा किया और कुछ ने एक साल के भीटर और यहीं पर पुरसकार और इनाम का रहस्त्य छुपा है मैं लोगों से मिलने के बारे में इतना सून योजित था कि मैं हर 12 हफते में दस लाग का बिमा बेच लेता था इस तरह ये योजना बनाने की समस्या थी बेचनी की समस्या नहीं थी नेटवर्क मार्केटिंग में भी ऐसा ही होता है अगर अधिकतर नेटवर्क मार्केटर्स सफलता की उचाई पर नहीं पहुँच पाते हैं तो ऐसा उन संभावित ग्रहकों के कारण होता है जिनसे वे मिल नहीं पाते अगर आप ततकाल अपने परणामों को दुगना करना चाते हैं तो उसका सीधा सा जवाब है अगले साल के संभावित ग्रहकों से इसी साल मिले अगले साल आप अपने बिजनस के सलसले में ने संभावित ग्रहकों से मिलेंगे है ना, तो फिर उनसे थोड़ा जल्दी मिल ले, उनसे इसी साल मिले, जाएं और उनसे अभी मिले, आपके सामने बेचनी की समस्या है ही नहीं, सफलता की कुंजी यह है कि आप ज़्यादा नियोजित और प्रेरित हों, ताकि आप जितने ज़्यादा लोगों से मिल सकते हों, म नेटवर्किंग में बड़ी सफलता प्राप्त करने की सही कुंजी लोगों को तयार करना नहीं है, बलकि इतना अधिक सून्योजित और अनुशाशित बनना है कि आप अधिक से अधिक लोगों से मिल सकें, और जल्दी से जल्दी मिल सकें, और सत सुधारना तो केवद सीख चैप्टर टू किस तरह हां तक पहुंचें? बले ही आप उन्हें कितनी ही अच्छी तरह से क्यों न जानते हों? आपके सामने यह समस्या आती है। अगर वे कुछ कहते हैं तो यह उनका विचार है, आपका नहीं। यही विचार को स्विकार्य बनाता है और वे उसके बारे में आपत्या उठाने की आवशक्ता महसूस नहीं करते। जो तकनिक आप खोजने वाले हैं वह आपको इस योग बना देगी कि आपके संभावित ग्रहाग आपको यह स्वेम बताएंगे कि वे वास्तों में क्या चाते हैं। आपको केवल उनकी बाते सुननी हैं। जब आप किसी संभावित ग्रहाग से कहते हैं। उधारण के तौर पर अगर आपका संभावित ग्रहाग कहता है मैं चाता हूँ कि मेरी जीवन शेली में मदूरता हो और मुझे जीवन की सारी अच्छी चीज़े मिले तो कोई आपती नहीं उठाई जाएगी क्योंकि उसी ने ऐसा कहा था यह उसका विचार था आपका नही जब आप चार कुझондियों की तक्नीक का प्रयोग करते हैं तो आपके संभावित ग्रहाग आपको बताएंगे कि वे क्या चाते हैं जबकि आप केवल उनकी बात सुनेंगे लोग आपती क्यों करते हैं एक बार मैंने एक नेटवर्क कारकरता से पूछा किहल की प्रस्तितिय उसने वही बात दोहरा दी मैं ठीक ठीक तो नहीं जानता पर उसने जरा भी रूची नहीं ली संभावित ग्रहक कभी नीरस नहीं होता केवल प्रस्तूतिया नीरस होती है उसका असली मतलब यह था कि वह network कारिकरता रूची नहीं ले रहा था वह स्वयम भी नीरस था और उसक चार कुझियां पहला बर्फ पिगलाएं दूसरा सही बटन खोजें तीसरा सही बटन दबाएं चौन्था सौधा पक्का करें इन चार कुझियों की सहता से आप बहुत ही कम समय में ठंडी शुरुवात से गर्म हा तक पहुंच सकते हैं पहला बर्फ पिगलाएं इस पहवित ग्रहक के साथ तालमिल बनाना यहां पर आप उन्हें अपने बारे में बताते हैं और उनके बारे में जानकारी लेते हैं इस कुझी का लक्ष विशद दुरूप से अपनी योजना को बीजना है अगर कोई वेक्ति आपको पसंद करता है तो इस बात की काफी संभा पसंद करनी चाहिए सवाल यह उठता है कि आप इस इस्थति में कब तक रहें जब तक कि आप अपने विश्वास न जमा लें और अपने व्यक्तित को बेच न लें जब आप विश्वास जमा लेते हैं तो सामने वाला आपकी बातों को अच्छी तरह से सुनेगा यही तो आप चाते हैं कुछ संभावित ग्रहकों के साथ इस इस्थति में आपको केवल 3-4 मिनट का समय लगेगा जबकि कई लोगों के साथ इसमें आपको 30-40 मिनट तक लग सकते हैं दूसरा सही बटन खोजें इस इस्थति में क्या होगा यह आपको पूरी तरह से तै करना होगा हो सकता है आपके संभावित ग्रहक भावनात्मक रूप से खिनन हो हो सकता है वे रुमांचित या दुखी या चिंतित हो जाए या उससे भी बढ़कर नाराज भी हो जाए परंतु यह ध्यान रखें कि उनका गुस्सा आप पर नहीं होगा बलकि अपने आप पर होगा प्रस्तूती के इस भाग में आत्मसंतुष्टी के लिए जरा भी जगा नहीं है जब लोग अपने लक्षी या महत्मक आंच्छा के बारे में आत्मसंतुष्ट हो जाते हैं तो वे इस कारी को करने की शैली के बारे में भी आत्मसंतुष्ट हो जाते हैं आपके network में आपको ऐसे आत्मसंतुस्त व्यक्तियों की आवशक्ता नहीं है जो लोग प्रबल भावनात्मक कारणों से शामिल होना चाहते हैं वे अच्छा काम करने के लिए उतने ही अधीक प्रेरित हो सकते हैं इस स्थिती में आप यह जान सकेंगे कि किस तरह व्यक्ति का प्रात्मिक प्रेरिना घटक, primary motivating factor या PMF खोजा जाएं PMF ही वा कारण है जिसके कारण वे आपके बिद्दस में शामिल होना चाहेंगे हर व्यक्ति दो में से किसी एक कारण से प्रेरित होता है लाब प्राप्त करने के लिए या कस्ट से बचने के लिए इस कुंजी के द्वारा आप यह जान सकेंगे कि आपके प्रात्मिक प्रेरिना घटक को किस तरह सामने लाया जाए और यह जानने के बाद किस तरह से उन्हें अपनी योजन में शामिल होने के लिए प्रेरित किया जाए यहां पर संभावित ग्रहाग आपको बताते हैं कि वे क्या लाप राप्त करना चाहते हैं और किन कस्टों से बचना चाहते हैं चारो कुंजियों में से यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कुंजी है क्यूंकि यहाँ पर आपको संभावित ग्रहाग अपनी आशाएं, सपने और डर को शब्दों में प्रकट करते हैं लोग क्यूं खरीदते हैं? हमारे शोद के अनुसार नेटवर्क मार्केटिंग संगठन में शामिल होने वाले अधिकतर लोगों के प्रात्मिक प्रेणा घटक निमलिल्कित हैं पहला अतरिक्त आमदनी, दूसरा आर्थिक स्वतंतरता, तीसरा स्वयम का बिजनस, चौथा ज्यादा खाली समय, पांचवा व्यक्तिकत विकास, छटवा दूसरों की सहता करना, साथवा नए लोगों से मेल जोल, आठवा रेटायर्मेंट, नौवा जायदा छोड़ना जब आप इस सूची का अध्यन करते हैं, तो आप पाते हैं कि इन सूची बद्द कारणों में से एक कारण आपका भी प्रात्मिक कारण है, जिसकी वज़े से आप नेट्वर्प मार्केटिंग बिद्दस में हैं, कई और साहयक कारण भी हो सकते हैं, पर कोई एक कारण अन् प्रबल अवश्य होगा, यही आपका प्रात्मिक प्रेणा घटक हैं, चुकि प्रात्मिक प्रेणा घटक सबसे ज़्यादा महत्वूर्पूर्ण होता है, इसलिए यह समझ लेना अनिवार है कि नेट्वर्प मार्केटिंग में सामिल होने वाले हर वेक्ति का प्रात्मिक वही नहीं होता जो कि आपका है उदाहरण के तौर पर आपको चॉकलेट आइसक्रीम पसंद हो सकती है पर इसका यह अर्थ नहीं होता कि यह आइसक्रीम हर एक को पसंद होगी कई लोग स्ट्रॉबेरी या कैरेमल को ज़्यादा पसंद करते होंगे कि इसे हर व्यक्ती पसंद क्यों नहीं करता अधिकतर लोग चॉकलेट आइसक्रीम पसंद करते हैं पर इसी कारण से यह हर एक की पहली पसंद नहीं हो जाती कई लोगों को तो इससे ऐलर्जी भी होती है नीचे लिखी हुई कहानिया असली जिंदगी की कहानिया है जो आपको प्रात्मिक पेड़ना घटक की शक्ती से अवगत कराएगी रॉन क्यों शामिल नहीं हुआ अलबट एक वितरक था वह नेटवर्प मारकेटिंग में इसलिए आया था क्योंकि उसे आर्थिक स्वतंतरता चाहिए थी वह अपना मालिक खुद बनना चाहता था और अपनी खुद की आमदनी डै करना चाहता था वह अपनी इच्छा अनुसार आफिस आने जाने की स्वतंतरता चाहता था अपने बच्चों को सबसे अच्छे स्कूल में बेजना चाहता था, हालिडे होम बनाना चाहता था इत्यादी आर्थीक स्वतंता उसका परात्मिक पेड़ना घटक था क्यूंकि इसी की वज़े से उसे बाकी सारी चीज़े मिल सकती थी अपने लक्षियों के प्रती उसका पूर्ण भावनात्मक जुडाव था और वह अपने बारे में उत्साह से लगातार बाते कर सकता था फंड जुटाने के इस्थानी कारिकरम के दौरान वह रौन नमक संभावित ग्रहाक से मिला और उसने उसे अपना बिजनस देखने के लिए अमंतरित किया अलबट ने रौन को पूरे उत्साह से अपनी योजना समझाई रौन काफी प्रभावित भी हुआ उसने कहा कि वह शामिल होना चाहेगा वास्तों में अलबट ने रौन को फिर कभी नहीं देखा और वह पशोपस्ट में था कि आखिर उससे गलती कहा होई थी रौन क्यों शामिल नहीं हुआ समस्या यह थी कि दरसल रौन की प्रात्मिक प्रेना गटक आर्थिक स्वतनता था ही नहीं उसने अमीर बनने, बड़े घर में रहने और बड़िया कार का मालिक बनने की महत्वकांचा नहीं थी वह अपनी मां से मिला अपने छोटे से घर में ही खुश था उसे सडक के ट्राफिक में फसने के बजाए ट्रेन पकड़ना और उसमें अकबार पढ़ना ज्यादा पसंद था रौन ने महसूस किया कि आर्थिक स्वतनतरता ठीक थी पर इससे उसे सौधा पक्का करने के लिए पर्याप्त प्रेना नहीं मिल पा रही थी रौन की असली पेड़ना यह थी कि उसे नए लोगों से मिलने के अफसर मिलेंगे नई कलाय सिखने को मिलेंगे और वह समाज के लिए अपना योगद्यान दे सकेगा इसी कारण तो वह फंड इखटा करने की योजना में शामिल हुआ था पर उसे इन मुद्दों के बारे में बताने का अफसर ही नहीं मिला क्योंकि अलबर्ट आर्थिक सत्मता को उसके गले के नीचे उतारना चाता था निश्चित रूप से रौन पर अलबर्ट की उत्साही प्रस्तुती का प्रभाव हुआ था परन्तु अगले दिन जब सूरज निकला तो उसकी प्रतिक्रिया ठंडी हो गई कुछ ही दिनों में रौन अलबर्ट की उत्साहपूर्ण प्रस्तुती के बारे में पूरी तरह से भूल चुका था अलबर्ट यह नहीं जान सका था कि दूसरों की सहायता करना रौन का प्रात्मिक प्रेना घटक है जेन का गलत फैतला जेन की उम्र 34 वर्ष थी और वह अपने दो बच्चों के साथ अकेली रहती थी वह दो साल से नेट्वर्क मार्केटिंग में थी डेविड से उसकी पहचान एक डिनर पार्टी में हुई डेविड ने उसकी नेट्वर्किंग गती वीदियो में रूची ली और उसके बारे में अधिक जानकारी चाही जेन का खुद का प्रात्मिक प्रेना घटक था अपने लिए ज़्यादा खाली समय जुटाना ताकि वह अपने दोनों बच्चों को ठीक से पाल सके और सिक्षित कर सके पर वह जानती थी कि यह हर एक की पहली प्रात्मिक्ता नहीं हो सकती डेविड की उम्र 50 और 60 के बीच थी उसका स्वेम का कांट्रेक्ट क्लिनिंग का काम था इसलिए जेन ने अनुमान लगाया कि उसकी प्रात्मिक्ताओं की सूची में रिटायर्मेंट का इस्थान सबसे पहले नंबर पर होगा जब वह बिजनिस के बारे में बता रही थी तो उसकी चर्चा की केंदर में यह बात मौजुद थी कि इससे इल लोगों को आराम दे रिटायर्मेंट के पूरे लाब मिल सकेंगे शाम कत्म होने पर वह हैरान रहे गया जब डेविट ने उसे बताया कि वह कभी रिटायर नहीं होना चाहता वह रिटायर्मेंट को शिग्र मृत्यु मानता है जे ने यह गलत अनुमान लगा लिया था कि रिटायर्मेंट डेविट का प्रात्मिक प्रेणा घटक है उसका परेडाम यह निकला कि डेविट उसके थाद शामिल होने के लिए प्रेणित नहीं हो पाया अनुमान न लगाएं यह हम दोनों में से एक को मुर्क बना सकता है जब आप सामने वाले व्यक्ति के प्रात्मिक प्रेणा घटक के बारे में अनुमान लगाते हैं तो आपके गलत होने की काफिस संभावना होती है अगर आपका अनुमान सही भी हो तो भी यह आपका विचार नजर आएगा न की आपके संभावित ग्रहक का और इस तरह इसका प्रभाव और प्रेणा दाए शक्ति इतने नहीं होंगे जितने की अपेक्षित हैं प्रात्मिक प्रेणा घटक को किस तरह खोजें? प्रात्मिक प्रेणा घटकों के सूची आप अपने साथ हमेशा लिखित रूप में रखें यह सूची आपके बिजनस कार्ड के पीछे हो सकती है या तैयार किये गए दृष्य साधन के रूप में या छोटे कार्ड के रूप में हो सकती है यहाँ पर सूची दोबारा बताई जा रही है अपनी सूची दिखाने का सीधा सा तरीका है अपने संभावित ग्रहाक से यह सवाल करे क्या आप जानते हैं कि लोग नेटवर्किंग बिजनस क्यों शुरू करना चाहते हैं इस सीधे से सवाल में यह खुबी चुपी हुई है कि अगर सामने वला जवाब नहीं कहता है तो आपको यह कहने की छूट मिल जाती है लेजिए मैं आपको बता देता हूँ इस बिंदू पर आप अपनी सूची उनके सामने रख दें अगर आपका संभावित ग्रहाग आपके सवाल के जवाब में हा कहता है तो आप उससे पूछें तो बताइए कि लोग इस बिजनस में क्यों शामिल होते हैं इस पर आपका संभावित ग्रहाग आपको कुछ असली और कुछ नकली अद्पके कारण गिना देगा जिनकी वज़े से लोग नेटवर्क मार्केटिंग बिजनस शुरू करना चाहते हैं जब उसके पास के कारण समाप्त हो जाएं तो आप पूछें और कुछ वह जवाब देगा नहीं इस पर आप यह कहें लेजिए मैं आपको बता देता हूँ और फिर ततकाल उसके सामने प्रात्मिक प्रेणा घटकों की अपनी सूची रग दें इसके बाद पाँच ठोस सोने के सवाल पूछें यह पाँच सवाल आपके द्वारा पूछे जाने वाले सवालों में सबसे जादा कीमती सवाल होंगे यह जल्दी ही आपको नेटवर्क मार्केटिंग की चोटी तक तेजी से पहुचा देंगे यदि यह आपका प्रात्मिक प्रेणा घटक हो इन सवालों को रटले और इन्हें अपना हिस्सा बना ले इनके करम को बदलने की गलती न करें यह वचन आप पहले ही दे चुके हैं कि आप मेरी हर बात मानेंगे यह रहे आपके पांच ठोस सोने के सवाल पहला आपकी पहली प्रात्मिक तक क्या है दूसरा आपने इसी को क्यों चुना तीसरा यह आपके लिए महत्वपूर क्यों है चौथा यदि आपको यह अफसर न मिले तो उसके क्या परिणाम होंगे पांच वा इन परिणामों से आप चिंतित क्यों होते हैं इन सवालों को रटले शब्द सह जब आप उन्हें पूछें तो इधर उधर न भटकें यह भहुत महत्वपूर हैं कि सवाल इसी क्रम में पूछे जाएं नए संभावित ग्रहाक से बात करते समय कुछ नेटवरकर्स उत्सुकता की शैली में प्रयोग करना चाते हैं जबकि कुछ सीधे शैली का प्रयोग करते हैं नीचे देगे उधरणों में प्रयोग तो शैली अधिक सीधी है क्योंकि इसे प्रस्तूत करना अधिक आसान है यह चर्चाएं वास्तविक साक्षात कर पर अधारित हैं एंगी मिली रे और रूत से रे और रूत लगबग 25 वर्षिय यूगल थे जो हाल ही में अपने नए घर में रहने आये थे उनका मकान एंगी के मकान से 10 कदम की दूरी पर था पड़ोसियों की सामान निचर्चा के दोरान एंगी ने उन्हें बताया कि वह 마र्केटिंग बिदनस से जुड़ी है और उन्हें बताना चाहती है कि वह बिदनस किस तरह से काम करता है इस पर रूत ने कहा कि उसे नहीं लगता कि इस बिदनस में उन लोगों की कोई दिलचस्पी होगी क्योंकि उनके पास खाली समय बशता ही नहीं है रे दो जगह काम कर रहा था और रात को रूत को नए घर में सामान विवस्पित करना पड़ता था एंगी ने कहा कि ऐसा उन अधिकतर लोगों के साथ होता है जो दो जगह नोकरी करते हैं और जो घर बदल कर नए घर में रहने आते हैं फिर भी वह उन्हें अपना बिजनस दिखाना चाहेगी क्योंकि शायद वे इसमें भविश में रूची ले एंगी ने उन्हें अपने घर काफी पीने के लिए अमंतरित किया क्या शनिवार दोपर चार बजे ठीक रहेगा उसने पूछा रे और रूत तयार हो गए वे दोनों चार बजे पहुँच गए और काफी पीने के बाद एंगी ने उन्हें बताना शुरू किया कि नेटवर्किंग बिजनस क्या होता है रे और रूत ने एंगी को बताया कि उन्हें नेटवर्किंग के बारे में सुन रखा था और वे ऐसे लोगों को जानते हैं जिन्होंने इस बिजनस में प्रयास किये थे और जो बाद में असफल हो गए थे उनकी नजर में या किसी साबुन से संबन्दित था इतना कहच चुकने के बाद उन्होंने पूछा क्या यह M.V की तरह है इसी पर एंगी ने चर्चा की बागडोर थाम ली एंगी क्या आप जानते हैं कि लोग नेटवर्किंग बिजनस क्यों शुरू करते हैं रे यह पिरामिट बेचनी की तरह है है ना एंगी लीजिये मैं आपको बता देती हूँ एंगी सहजता से अपना PMF कार्ड बताते हुए वह ये प्रमुक कारण हैं जिसकी वज़े से लोग नेटो मार्किंग में शामिल होते हैं आपकी पहली प्रात्मिक्ता क्या होगी रे, हमारे पास तो यह आर्थिक स्वतंता ही होनी चाहिए रूत, दर्णता से निश्चित रूप से यही हमारी पहली प्रात्मिक्ता है एंगी, आपने इसी को क्यों चुना रे, क्योंकि घर के लोन को चुकाने के लिए मुझे दो जगल काम करना पड़ता है और रूत भी ओट टाइम करती है ताकि जब हमारा परिवार बड़े तो हमारे पास एक सारा हो जो हमारे काम आ सके हम चाते हैं कि हमारे बच्चों को अच्छी सिक्षा मिल सके हम पैसे के लिए हमेशा दोड़ दूप नहीं करना चाते एंगी यह आपके लिए क्यों महत्वपूर है रे जैसा मैंने कहा हम अपने घर के पूरे पैसे चुका आना चाते हैं और यह भी चाते हैं कि हमारे बच्चों को अच्छी सिक्षा मिले रूत और मुझे कभी यह सब नहीं मिला हमें ऐसे अफसर मिले ही नहीं रूत बातचित का सीरा थामे हुए सही बात मेरे माबाप हमेशा घर चलाने के लिए पैसे की खीशतान करते थे हम नहीं चाहते कि हमारी जिंदगी भी उनहीं की तरह गुदरे एंगी यदि आपको आर्थिक स्वतंतरता नहीं मिलती है तो इसके क्या परिणाम होंगे रे हम उसी नाव में होंगे जिसमें हमारे माबाप थे उसका अर्थ होगा कठोर बजट बनाना और आमदनी कम और खच जादा और पूरी जिंदगी यहीं चलता रहेगा रूत अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा दिलाने में काफी कर्च होता है बिना अतरिक तामदनी के हम उने जिंदगी में अच्छी शिरुवात नहीं दे सकेंगे एंगी इन परिणामों से आप चिंतित क्यों होते हैं रे तनावपूर्ण स्वर में जैसा हमने कहा अगर हम आर्थिक स्वतंता प्राप्त करने का प्रयास नहीं करेंगे तो हम हमेशा संगर्स ही करते रहेंगे और ऐसा कौन चाहता है रूत साथ ही हमें रिटायर होने की योजना भी बनानी है इसलिए हम अभी इतनी कड़ी मेहनत कर रहें है विशलिशन इस वारतालाप में ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया जो इसी तरह से सामान युगल द्वारा न कहा जाए फर्क स्रिप इतना था कि इस चर्चा में एंगी ने पांच ठोस सोने के सवालों का प्रयोग किया और रूत तथा रे ने अपने प्रात्मिक प्रिणा घटक उजागर किये अगर एंगी को किस्मत से यह पता भी होता कि उनका प्रिणाम प्रिणा घटक आर्थिक स्वतंतरता है तो भी रे और रूत की निगाह में यह विचार एंगी का होता उसका नहीं अगर एंगी ने उसके आर्थिक स्वतंतरता के बारे में बात की होती तो रूत और रे ने शायद आपक्तियां उठाई होती क्योंकि वह एंगी का विचार होता पर कुंकि यह विचार उनहीं का था और ऐसा उन्ने खुद कहा था इसलिए यहाखिकत थी इस बारे में कोई नेटवर्क मार्केटिंग बिजनस में क्यों शामिल होना चाहते हैं। रे ने कहा कि उनका प्रात्मीक प्रेणा घटक आर्थिक स्वतंतरता है। इसलिए वे दोनों शामिल होंगे। दूसरा आपने इसी को क्यों चुना। यह सवाल दरसल यह पूछता है। आप इस कारण से क्यों शामिल होना चाहते हैं। उन दोनों ने इसपस्ट किया कि वे अपने घर का लोन चुकाना चाहते हैं। अपने बच्चों को अच्छी सिख्षा देना चाहते हैं। और पैसों की तंगी वाला जीवन नहीं जीना चाहते हैं। तीसरा, यह आपके लिए महत्वपूर्ण क्यूं है? यह सवाल पूछता है, मुझे फिर से बताएं, आप इसी कारण से क्यूं शामिल होना चाते हैं? रे कहता है, जैसे मैंने कहा, और फिर से अपनी बाते दोहराता है, और उन कारणों को बताता है, जिसके लिए वो बिद्नस में आना चाता है. रूत भी और कई तरक देती है कि आर्थिक स्वतंतरता उसके लिए पहले नंबर का कारण क्यूं है? जिसके लिए दोनों को उसमें शामिल होना चाहिए? उसके माता-पिता को खर्च चुकाने में मुश्किल आती थी और वह ऐसी परिस्थितियों में नहीं जीना चाती थी यह सवाल दरसल पूछता है कि अगर आप शामिल नहीं होते तो आपके साथ क्या होगा अब वे दोनों रुमांचित हो जाते हैं वे एंगी को बताते हैं कि वे अपने माता-पिता की तरह तंग हाल जीवन नहीं जीना चाते और वे नहीं चाते कि उनके बच्चों को सिर्फ इसलिए अच्छी सिक्षा न मिल पाए क्योंकि उनके पास परियाप्त पैसा नहीं था पांचवा इन परिणामों से आप चिंतित क्यों होते हैं यह सवाल उनसे अपनी पहली प्रात्मिक्ता को दोराने का आग्रह करता है वे दोनों उत्साहित हो जाते हैं वे बार बार जोर देकर बताते हैं कि आर्थिक स्वतंतता उनके व्योसाय में शामिल होने का पहला कारण क्यों था ध्यान देने वाली बात यह है कि यह सब उन्होंने एंगी को बताया एंगी ने उन्हें नहीं नहीं बताया अगर एंगी ने उन्हें यह सब बातें ठीक इसी तरह बताई होती तो भी शायद उन्होंने बहाने बाजी की होती कि वे network marketing business में क्यों शामिल नहीं हो सकते पर क्योंकि उन्होंने खुद एंगी को अपने शामिल होने के कारण बताये थे इसलिए वे कारण वास्तविक थे इस साक्षात कर के बाद एंगी ने उन्हें बताये कि यूजना किस तरह कार्य करती है और इसके लाबकरी परिणामों का वर्णन करते समय उसने उन्हीं के शब्दों का प्रयोग किया उसने उन्हीं के फायदे बताये जो उन्हें प्राप्त हो सकते थे और वे कहानियां बताई जिनसे वे बच सकते थे रे और रूत की निगाह में यह उनके सपनों का बिलकुल सही उत्तर था क्योंकि वे अपने ही शब्दों को दूसरे के मुँसे सुन रहे थे अपने ही लक्षे और अपने ही डर जो एक प्रस्तावित व्यवसाईक योजना के रूप में प्रस्तूत किये गए थे यह सब उनका ही था एंगी का नहीं किस तरह ब्रूनो ने एक सक्त चने को फोड़ा ब्रूनो एक इंजिनेर था जो एक असुसेशन में दूसरे इंजिनेरों के साथ काम करता था जिसमें जिम भी शामिल था ब्रूनो ने एक साल पहले नेटवर्क मार्केटिंग बिदनाश शुरू किया था और उसकी नजर में यह इंजिनीरिंग के रोजमर्रा के रूटीन से बाहर निकलने का बढ़िया अवसर था उसे बड़े छितिच की तलास थी ब्रूनो ने जिम से कई बार व्यवसाइक अवसर का जिक्र किया था पर हर बार उसे ठंडी प्रतिक्रियम मिली थी जिम की बहन इन योजनाओं में से एक में शामिल थी और उसने भी जिम को शामिल करने का प्रयास किया था पर जिम ने कोई रूची नहीं ली थी क्यूंकि वह अपने आपको एक engineer मानता था, salesman नहीं और वह अपने दोस्तों को परिशान नहीं करना चाता था एक शाम काफी पीते पीते Bruno ने सहचता से अपना नया business card निकाला जिसके पीछे प्रात्मिक प्रेणा घड़कों की सूची छपी हुई थी जिम ने काड़ देखा जिस पर Bruno ने नाम के नीचे networking and distribution छपा हुआ था Bruno जिम क्या तुम जानते हो networking का क्या मतलब होता है जिम हाँ जैसे मैंने बताया ना मेरी वहन भी इसी बिजनस में थी यह एक तरह का पिरामिड योजना है है न Bruno लीजिए मैं आपको बता देता हूँ Bruno ने बिजनस काड़ को पलट कर प्रात्मिक पेरना घटकों की सूची जिम के सामने रख दी Bruno आपकी पहली प्रात्मिकता क्या होगी जिम जिम मैं सोचता हूँ अपना स्वेम का बिजनस और दूसरों की सहता करना Bruno आपने इनी दोनों को क्यों चुना जिम मैं बिजनस इसले करना चाहता हूँ क्योंकि मैं इंजिनिरिंग की चक्की में तकरीबन 20 साल से पिस रहा हूँ अगर मैं नेटवर्किंग में शामिल होता हूँ तो इस प्रक्रिया में दूसरों की साहता करना चाहूँगा मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है इसले तो मैं इस कमेटी के लिए स्विक्षा से काम कर रहा हूँ Bruno यह आपके लिए महत्तपुन क्यों है जिम जैसा मैंने पहले कहा भविश्य में भी मुझे उसी पुरानी चक्की में पिसना होगा आप जानते ही हैं यह किस तरह का क्राम है बुनो मैं इन दिनों अपने रिटार्मेंट के बारे में बहुत ज्यादा सोच रहा हूँ और यह दुखद है मैं कुछ और करना चाहूँगा पर 38 साल की उम्र में यह एक बहुत बड़ा खत्रा है जो उठाने से मुझे डर लगता है पुरूनो अच्छा अगर आपका अपना बिज़स न हो तो उसके परिणाम क्या होंगे जिम अहसहज होते वे जैसा मैंने कहा मुझे उसी चक्की में पिसना पड़ेगा मेरे पास वही पुरारी रूटीन जीवन होगा हमारी उम्र के कई लोग इसी तिनाम के करण मर जाते हैं अगर मेरे पास अधिक समय रहे तो मैं अपने बेटे के स्कूल की अभी भावक समीति में शामिल होना चाहूँगा मैं अपनी वर्कशॉप में अधिक समय बिताना चाहूँगा और स्वैम के निर्नाय लेना चाहूँगा मैं अपनी जिन्दगी को दूसरे के नियंतरण में देखते देखते ठक चुका हूँ ब्रूनो इससे आप चिंतित क्यों होते हैं? जिम क्योंकि अगर मेरे पास समय होगा तो मैं चीजों को दूसरी तरह से करना चाहूँगा मैं ज्यादा अच्छी तरह से जीना चाहूँगा और काम कम करना चाहूँगा जीवन शैली बदलने के लिए मैं स्वैम के लिए कुछ करना चाहूँगा ब्रूनो नेटवर्किंग बिजनस बना है इस तरह से है कि आपको यहां सब चीजे एक साथ मिल जाती है यह आपको अधिक समय अधिक स्वतंतरता देता है स्वयम का बिजनस शुरू करने तथा दूसरों के सहता करने के अफसर देता है और वह भी नए करियर की शुरूआत के जोखिम के बिना मैं अब आपको दिखाता हूँ कि इसमें मुझे क्या लाब हुआ ब्रूनो एक साल से भी अधिक समय से जिम को बिजनस में शामिल करने का असफल प्रयास कर रहा था जब ब्रूनो ने पांच ठो सोने के सवालों का रहस सीख लिया तो उसने महसूस किया कि साल भर में वह जिम को वह बताने का प्रयास कर रहा था कि जिम को अपने जीवन में क्या करना चाहिए यह ब्रूनो का विचार था जिम का नहीं ब्रूनों की कार्ड के पीछे दी गए सूची और पांच ठोस सोने के सवालों ने जिम को यह बताने पर मजबूर कर दिया कि वह बिजनेस में क्यों शामिल होना चाहेगा जब जिम ने बिजनेस की योजना देखी तो उसे अपनी आखों पर विश्वास ही नहीं हुआ उसने पूचा यह मुझे आज से पहले किसी ने क्यों नहीं बताया इसका जवाब यह था कि इसके पहले उसे यह बताया गया था कि उसे शामिल क्यों होना चाहिए परन्तु इससे पहले किसी ने उसके प्रात्मिक त्रेणा घटकों के बारे में पूचा ही नहीं था किस तरह दात के डॉक्टर का आपरेशन हुआ यह घटना मेरे साथ हुई 44 वर्षी है फ्रैंक मेरा दंत चिकित सक था उसके पास समुदर तट पर 10 लग डालर का आलिशान बंगला था एक शांदार कार थी और वह हमेशा व्यस्त रहता था अधिकतर लोगों की राय में वह बहुत सफल व्यक्ती था एक दिन जब मैं इस्तानिया शॉपिंग सेंटर में था तब मैंने उसे काफी हाउस पर बैठे देखा मैं भी काफी पीने के लिए उनके पास जा पहुँचा एलन काम धन्दा कैसा चल रहा है फ्रैंक फ्रैंक उत्सा हिन्द होकर ठीक ही है एलन मजा की अंदाज में फ्रैंक आप समुद्र तटपर रहते हैं आपके पास धेर सारा काम है और आप धेर सारा पैसा कमाते हैं फिर तो सब कुछ बहुत अच्छा होना चाहिए फ्रैंक मेरे ख्याल से यह जिन्दगी उजारनी के लिए पर्यापत है अलन अच्छा फ्रैंक अगर आप इसे पसंद नहीं करते तो इसे छोड़ कर कुछ और शुरू क्यों ही करते फ्रैंक मुझे नहीं लगता मैं कभी ऐसा कर पाऊँगा अलन क्यों ही नहीं फ्रेंक यथार्थ पूर्ण स्वर में क्यूंकि मैं दातों का डॉक्टर हूँ हमेशा दातों का डॉक्टर था मैं यही कर सकता हूँ एलन रूची लेते हुए अच्छा फ्रेंक आपने दातों का डॉक्टर बनने का फैसला कप किया तब मैं 18 साल का था और विश्वी दाले में पढ़ रहा था मैंने चिकित्सा में दाखिला नहीं लिया और दंत चिकित्सा मेरा अगला विगल्ब था एलन क्या आपको दातों का डॉक्टर बने रहना अच्छा लगता है फ्रैंक फ्रैंक चटके से सच कहूं तो नहीं पर इससे बिल चुक जाते हैं एलन फ्रैंक अगर कोई 18 साल का लड़का आपकी सरजेरी में आकर आपसे कहे कि अगले 20 साल में आपको अपनी जिन्दगी किस तरह जीने चाहिए तो क्या आप उसकी बाते सुनेंगे फ्रैंक हस्ते वे 18 साल का अनुभवी ही यूग 44 साल के अनुभवी आदमी की जिन्दगी के बारे में क्या समझ सकता है एलन तो आप उसकी बात नहीं सुनेंगे फ्रैंक बिलकुल नहीं एलन फिर आप अभी उसकी बात क्यों सुन रहें चर्चा एकदम रुख गई फ्रैंक अवाक रह गया उसने यह कभी नहीं सोचा था कि 18 साल की कॉलज में पढ़ने वाला च्छात्र के छणिक निर्ने से 44 साल की उम्र में उसके जीवन की दिशा नियंत्रित हो रही है मैं देख रहा था कि यह सवाल उस पर कितना प्रभाव डाल रहा था और यह इतना अच्छा अफसर था जिसे मैं खोना नहीं चाता था मैंने अपनी जेब में हाट डाला और अपना बिजनस कार्ट निकाला जिसके पीछे प्रात्मिक पेड़ना घटकों की सूची छपी हुई थी एलन फ्रेंक इस सूची पर नजर डाले आपकी नजर में जिन्दगी की पहली प्रात्मिकता कौन सी है लंबी खामोशी के बाद उसने अंततह जवाब दिया फ्रेंक ज्यादा खाली समय आलन आपने इसी विकल्प को क्यों चुना फ्रेंक मैं हर रोज सुब़ छे बज़े उड़ जाता हूँ ताकि साड़े आट बज़े से पहले मरीज देखने के लिए मैं तयार हो सकूँ मैं शाम छे बज़े तक काम करता हूँ और पूरे दिन उन लोगों के शिकायतें और तकलीफे सुनता रहता हूँ जो मुझे देखकर खुश नहीं होते मेरे पास खुद के लिए या अपने बच्चों के लिए कभी समय नहीं होता सब्ता के अंत में भी नहीं मैं इतना ठक जाता हूँ कि मैं कोई भी महत्वपूर काम करने की हालत में नहीं होता फुर्सत एक ऐसी चीज है जो मेरे पास कभी होती ही नहीं है एलन यह आपके लिए क्यों महत्वपूर है फ्रैंक फ्रैंक असज होते वे जैसा मैंने कहा मेरा जीवन मिनट से मिनट तक के टाइम टेबल के अनुसार चलता है मैं सोचता हूँ कि काश मैं किसी स्कूल में टीचर होता ताकि मेरे पास ज़्यादा समय होता और धेश सारी छुटिया होती एलन यानी फ्रैंक दंत चिकित्सा जैसा नहीं दंत चिकित्सा वैसा नहीं है जैसे इसे समझा चाता है जब मैंने पहली बार इसमें कदम रखने का फैसला किया था फ्रैंक पांच मिनट तक भाव विलीन होकर उस कैद खाने के बारे में बात करता रहा जिसमें दंत चिकित्सा ने उसे कैद कर रखा था एलन अगर आपको ज़्यादा समय नहीं मिले तो इसके क्या परिणाम होंगे फ्रेंक फ्रेंक हतास भरे स्वरों में मुझे अपनी पूरी जंदगी सरजरी करते करते काटनी पड़ेगी मेरे बच्चे बड़े हो रहे हैं मेरे पास उनके लिए समय नहीं है मेरी पत्नी का कहना है कि मेरी तनाव पूर इस्थती से वह भी काफी तनाव करस्त रहती है फ्रेंक का चेहरा पीला पड़ रहा था उसकी आँखे डबडबा रही थी मुझे लगा कि वह फूट फूट कर रोने वाला है 20 साल में पहली बार वह अपने दिमाग में मौझूद विचारों को शब्दों में व्यक्त कर पा रहा था एलन दीमे से आप इससे चिंतित क्यों होते हैं फ्रेंक फ्रेंक ने कोई जवाब नहीं दिया वह जवाब दे भी नहीं सकता था क्योंकि वह काफी चिंतित था वह बस चुप चाप वहाँ बैठा रहा मैंने ज़्यादा जानकारी के लिए उस पर दबाओ नहीं डाला क्योंकि मुझे नहीं लगता था कि वह इसे चेल पाएगा इसके अलावा मुझे कॉंफलेक्ट खरीदने चाहिए थे ना कि फ्रैंक की जिंदगी को बदलना चाहिए था तीन महने बाद मैं फ्रैंक से उसकी सरजरी में मिलने गया उसके रिसेप्टनिस ने मुझे बताया कि वे बाहर गए हुए थे वे एक सोमवार को लोड़ कर आये थे और उन्हेंने घुशना की थी कि उनका एक दोस्त उनकी जगा किसा करेगा वे कुछ चुटिया मनाने जा रहे हैं किसी ने भी उन्हें तीन महने से नहीं देखा था एक साल बाद मैंने सुना कि फ्रैंक अमेरिका में कमीशन पर मोटल बेच रहा है और वो काफी खुश है मैं आज भी नहीं जानता कि फ्रैंक कहा है या वो क्या कर रहा है पर यहां जो कुछ हुआ वो इसलिए महत्वपूर है क्यूंकि यह बताता है कि यह तकनीक कितनी शक्तिसाली हो सकती है और किस तरह आप उन लोगों की जिंदगी बदल सकते हैं जिनकी आपको कतई उम्विद नहीं होगी हो सकता है कि कहीं पर फ्रैंक का नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनस हो ऐसा ग्रहक जिसकी कोई प्रात्मिक्ता ही नहो कभी कबार आपका किसी ऐसे संभाविक ग्रहक से पाला पड़ता है जिसकी कोई प्रात्मिक्ता ही नहीं होती कई लोगों के पास प्रात्मिक्ता दो कारण से नहीं होती पहला कारण तो यह है कि उनकी सचमुझ कोई प्रात्मिक्ता होती ही नहीं है और नमबर दो या नमबर तीन प्रात्मिक्ताएं भी नहीं होती इस तरह के मामलों में उन्हें धन्यवाद दे और अगले संभावित गरहा की खोज में चल दे अपना समय ऐसे लोगों के साथ बरबात न करें जिनके पास कोई आशा, सपना या प्रात्मिक्ता न हो दूसरा कारण यह होता है कि वे प्रात्मिक्ता चुनने में इसलिए भी डरे हुए हो सकते हैं क्यूंकि उन्हें उसके अनुसार काम करने पर मजबूर होना पड़ेगा इस तरह के संभावित गरहाकों से कैसे निप्टा जाए आपके और संभावित गरहाक के बात चीत के कुछ अंश उधारण आप, आपकी पहली प्रात्मिक्ता क्या है? संभावित गरहाक, सच कहों तो इन में से कोई भी नहीं आप, कोई भी नहीं संभावित गरहाक, नहीं, इन में से कोई भी अभी मेरे लिए महत्वपुण नहीं है आप, सामान रूप से अच्छा अगर इन में से कोई प्रात्मिक्ता महत्वपुण होती तो कौन से होती संभाविद ग्रहाक अगर कोई प्रात्मिक्ता महत्वपुण होती तो शायद आर्थिक स्वतंतरता ही होती आप आर्थिक स्वतंतरता ही क्यों? संभाविद ग्रहाक क्यूंकि पैसे का होना काफी महत्व रखता है और अब आप पांच ठोस सुने के सवाल को पूछना जारी रख सकते हैं मौन की शक्ती सवाल पूछने के बाद जब तक आपका संभावित ग्रहाक अपना जवाब पूरा न दे दे आप एकदम चुप रहें प्रात्मिक्ता चुनने में उसकी सहता करने के सारे प्रलोबनों पर काबू पाएं क्यूंकि यह विचार पूरी तरह उसका होना चाहिए आपका नहीं उसे आपको बताना चाहिए कि वह आपके विजनस में क्यूं शामिल होना चाहता है संभावित ग्रहक के जीवन में शायद पहली बार किसी ने उससे इतने महत्पूर्ण शवाल पूछे हैं और उसे खुद जवाब देने का अफसर दिया होगा अगर आपके संभावित ग्रहक से पहले भी नेट्वर्ण मार्केटिंग के लिए किसी ने पूछा होगा तो भी शायद पहली बार ही किसी ने उससे यह सवाल पूछ कर चुप्पी साधी होगी आपके संभावित ग्रहा के जवाब उस प्रतिबदतास के बारे में भी बताएंगे जो वह बिजनस में लंबी अवधी के लिए अपनाएगा भेडों को बकरियों से अलग कैसे करें? पांच ठोस सोने के सवाल के जवाब संभावित ग्रहा जितनी गंभीरता और गहराई से देगा उससे आपको यह पता चल जाएगा कि वह व्यवसाय में कितना प्रेरित और प्रतिबद रहेगा? यदि उसके जवाब लापारवाही पूर्ण, अविश्वस्निय या असंतोस जनक हों तो आपको सावधानी से यह सोचना होगा कि आपको उसे नेटवर्क मार्केटिंग में शामिल करने का निमंतरन देना चाहिए या नहीं? जब तक आपके संभावित ग्रहाग के सीने में आग न हो तब तक वह शिकायत करने के सिवा कुछ और नहीं करेगा। अगर पांच ठोस सोने के सवालों के उसके जवाब कमजोर हों तो बहतर होगा कि आप कोई नया ग्रहाग खोज लें। जो संभावित ग्रहाग कमजोर प या ना करें। प्रात्मिक्ता वाले संभावित ग्रहाग हमेशा सफल होंगे। आप केवल इस प्रकरिया की गती बढ़ा सकते हैं। नेटवर्क मार्केटिंग व्योसाय बनाना एक बगीचा लगाने की तरह है। आप जमीन खोदते हैं, खाट डालते हैं, घास फूस को हट और या सुनिस्चित कर लेते हैं कि वह बुरे मौसम से बचा रहे। पर फिर भी कुछ ही बीज उग पाते हैं जबकि बाकी नस्ट हो जाते हैं। आप केवल यह कर सकते हैं कि आप उन्हें खाट पानी दे और घास पूस को हटा दे। मजबूत बीज आपकी देखभाल के ब भी न करें कि एक कमजोर बीज को फ्रोसाहन दिया जाए और वह एक मजबूत और सुंदर पौधे में बदल सकता है। ऐसा कभी कबार ही होता है। असली रहस्य है मजबूत बीज बोना। यही पांच ठोस सोने के सवालों का लक्ष है। इसके पहले कि आप उन्हें बोने का फैसला करें ये सवाल बीच की संभावित शक्ति का परिक्षन करेंगे। अगर कोई संभावित ग्रहाक सवालों का जवाब देते समय मजबूत नहीं लगता तो वह आपके लिए गलत ग्रहाक हो सकता है। शायद उसका समय निर्धारण ही गलत हो या वह केवल आपके सामान के बाद आप देखेंगे कि आपने संभावित ग्रहाकों के समू के सामने प्रस्तूती करने का अश्चर जनक तरीका खोज लिया है। आप या तो तयार PMF सुची का इस्तमाल कर सकते हैं या समू के लोगों से पूछ सकते हैं कि वे नेटवर्क मार्केटिंग समू में क्यू क्यों शामिल होना चाहेंगे। तयार सुची के साथ आप किसी से भी यह सवाल पूछ सकते हैं आपकी पहली प्रात्मिक्ता क्या है और फिर रुक जाएं इसी प्रक्रिया को दूसरे और तीसरे संभावित ग्रहाक के साथ दोराएं और बहुत जल्दी आप पाएंगे कि पूछ सकते हैं आपने इसी को क्यों चुना और फिर सभी सवालों को एक एक कर पूछते जाएं यह बड़ा मज़िदार होगा जब पूरा समू एक दूसरे को बताएगा कि शामिल होना क्यों महनत्वपूर हैं और इस दोरान आपको कुछ भी नहीं कहना पड़ेगा आपको केवल अपना सिर हिलाते जाना है और उनका उत्सा बढ़ाना है तीसरी कुझी सही बटन दबाएं योजना दिखाएं यहाँ पर अधिकतर नेटवर्क मार्केटिंग कारेकरता बहुत अच्छे होते हैं यहाँ पर आप यह बताते हैं कि आपकी योजना उन आशाओं सपनों और डरो का समाधान है जो आपने दूसरी कुझी सही बटन धूंदे द्वारा खोजे थे आपको दिए गए प्रसिक्छन से आपको अपनी व्यवसाइक योजना को प्रस्तुत करने का ऐसा तरीका निसंदे मिल जाएगा जो आजमाया हुआ होगा और जिससे अपेक्षित प करने का तरीका समाधान तारकिक रूप से सही होना चाहिए पर तर्क का प्रभाव केवल दिमाग पर पड़ता है पांच ठोस सोने के सवाल भावनाओं के तालों को खोलते हैं और संभावित ग्रहाकों को प्रेरित करते हैं कि वे अपने समाधान स्वयम खोजे अगर आपने समाधान देने से पहले ही सामने वाले से प्रात्मिक प्रेरिणा घटक को नहीं खो जा है तो हो सकता है कि संभावित ग्रहाक उस समय तो उत्साहित हो जाएगा पर बाद में वह भावनात्पक रूप से प्रेरित या प्रतिबद्ध नहीं होगा इसी कारण अधिकतर के साथ बिताने के लिए जादा समय होगा या इसका मतलब यह है कि आप आराम से रिटायर हो सकते हैं और आपको हर हो आराम मिलेगा जो आपके अनुसार आपको चाहिए जब आप व्यवसाहिक युजना बनाते समय अपने संभाविक ग्रहा के ही शब्दों को दोहराते हैं तो यह बात उनके लिए व्यक्तिकत बन जाती है यह अर्थपूर्ण और प्रेणा धैक बन जाती है क्यूंकि वे विचार वशब्द उनके होते हैं आपके नहीं अगर आप इन तकनीकों का पूरी तरह पालन करते हैं तो आपने संभावित ग्रहाक से अपनी योजना में शामिल होने के लिए अग्रह करना कोई बड़ी बात नहीं रह जाती उनके खुद के भीतर इतना उत्सा पैदा हो जाना चाहिए कि वे बिदनस शुरू करने के लिए बेताव हो जाएं हमेशा अपने प्रस्तुती को इस नजरिये के साथ रखें जैसे ततकाल शुरुआत करना एक स्वभाविक प्रक्रिया हो आपकी शहली वेफसाइक तो हो परंतु सहज भी हो जैसे आप हर रोज यही सब करते हैं जब आपको लगे कि आपके संभावी गरहाक ने बिदनस में शामिल होने का मन बना लिया है तो याद रखें आप उन्हें तुरंट शामिल होने का निमंतरण अवश्य दें हमेशा विश्वास पूर्ण वह निश्चित बने रहें और उसे बताएं कि आप उसे शामिल करना चाहते हैं आज ही न की अगले दिन यह पद्दती काम क्यूं करती है? चार कुण्जियों वाली पद्दती हां तक पहुंचने का आजमाया हुआ नुस्खा है इसलिए इससे अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए आपको इस फार्मूले का पूरी तरह पालन करना है मैं जिन नेटवर्क मार्केटिंग कारकरताओं से मिला हूँ उनमें से अधिक्तर बर्फ पिगलाएं इस तर पर अच्छा प्रदशन करते हैं उन्होंने सीख लिया है कि लोगों से दोस्ताना ढंक से बात कैसे की जाए और किस तरह उनसे ताल मिल बठाय जाए अधिक्तर नेटवर्क मार्केटिंग कारकरता सही बटन ढूंडे इस तर पर अधिक प्रभावी नहीं होते वे बर्फ पिगलाएं से सीधे सही बठन दबाय पर पहुंच जाते हैं यह मान भी लिया जाए कि वेवसाएक योजना की उनकी प्रस्तूती श्रेष्ट रहती हो तो भी यह अवश्यक नहीं है कि संभावित ग्रहक शामिल होने के लिए प्रेरित हो जाएंगे क्यूंकि वे भावनात्मक रूप से तैयार नहीं हो पाते यही प्रमुक कारण है जिसकी वज़े से कई संभावित ग्रहक आपकी योजना की प्रस्तूती से रोमान्चित हो तो जाते हैं पर एक दो दिन बाद ही उनका उत्सा पूरी तरह से ठंड़ना पड़ जाता है कुछ नेटवर्क मार्केटिंग कारे करता तो योजना दिखाने में इतने तल्लीन हो जाते हैं कि वे विचार को बेच तो सकते हैं पर वे इतना ज़्यादा बोलते हैं कि उन्हें इसे वापस खरीदना पड़ता है आपकी वेवसाइक योजना आपके संभावित ग्रहक के उन कष्टों का समधान है जिन्हें वे दूर करना चाता है और उन लाभों का समधान है जो वे प्राप्त करना चाता है इसलिए योजना दिखाने का तब तक कोई अर्थ नहीं है जब तक कि आप संभावित ग्रहक की प्रात्मिक प्रेणा घटक न खोज ले और उन्हें इसके बारे में आवेशित न कर दे अगर आप सही बटन ढूने में श्रिष्ट हो तो आपको सौधा पक्का करने की इस्तिती के बारे में अधिक चिंतित होने की आवश्यक्ता नहीं है अगर आप जानते हैं कि संभावित ग्रहक को किस तरह भावनात्मक रूप से विचलित किया जा सकता है तो वे अपनी समस्याओं के लिए स्वेम समाधान खोजना प्रारंब कर देंगे इस तरह सही बटन ढूंदना और उसे दबाना और अपना नेट्वर्क बनाना आपके लिए एक सरल कारिप बन जाएगा चैप्टर थ्री शशक्त प्रस्तूती के छह मत्तुपूर उपाय यहाँ पर छह छोटे परन्तु बहुत प्रभावी उपाय दिये गये हैं जो आपकी प्रस्तूती को दमदार बना देंगे उपाय पहला पुल बनाना पुल बनाना एक तक्नीक है जो चर्चा को जारी रखती है और उस परस्तूती को टालती है जिसमें या तो आप बहुत ज़्यादा बाते करते हैं या आपका संभावित ग्रहक बहुत कम बाते करता है अगर आप कोई महत्तपूर्ण सवाल पूछे हैं और जवाब में आपको एक छोटा सा उत्तर मिले तो आप बहुत कुंटित हो जाएंगे असली जिंदगी की कहानी किस तरह स्यू ने एक भावहीन व्यक्ति को प्रभावित किया यहाँ पर स्यू का उधारण है जो एक डिस्टिबूटर थी और वह अपने संभावित ग्रहाक फ्रेड के साथ तालमेल बनाने का प्रयास कर रही थी फ्रेड एक कम्प्यूटर कंपनी में काम करता था और उसने अपनी लंच की छुटी में स्यू को मुलकात कर समय दिया था फ्रेड शुरुआत में जरा रूखा नजर आया और वह बातुनी स्वभाव का नहीं था इसलिए स्यू शूरू से थोड़े निरुच साही हो गई स्यू आप इस बिजनस में कैसे आए फ्रेड मेरी हमेशा से ही कम्प्यूटर में रूची थी इस संबंद में स्यू के पास अधिक जनकारी नहीं थी इसलिए उससे बात बढ़ाने के लिए अगला सवाल पूछना पड़ा स्यू आपको कम्प्यूटर के बिजनस में सबसे अच्छी बात क्या लगती है फ्रेड यह लगातार बदलता रहता है दोबारा दिये के इस छोटे जवाब ने स्यू को फिर से मजबूर कर दिया कि वह अगला सवाल पूछे ताकि बातचीत का सिलसला जारी रह सके समस्य यह थे कि अगर वह धेर सारे अच्छे सवाल भी पूछती तो भी कुछ समय बात बातचीत किसी इंटर्वियू की तरह लगती जिसमें स्यू की भूमी का पुलिस्ट कमिशनर जैसी हो जाती छोटे जवाब देने वाले संभावित ग्रहाग को संभालने का स्रिश्टम तरीका यह है कि उनसे चर्चा करते समय पूल बनाया जाए शक्तिशाली पूल निम लिखिते हैं अर्थात यानी उधारन के तौर पर फिर इसलिए तब आपने इसका मतलब हर पूल के बाद आपको चुप हो जाना चाहिए सौभागे से स्यू ने पूल का उपयोग करना सीख लिया था और फ्रेट के साथ उसकी चर्चा इस तरह चली स्यू आप इस वैसाय में कैसे आए फ्रेट फ्रेट मेरी हमेशा सही कंप्यूटर में रूची थी स्यू यानि फ्रेट यानि नेटवर्क सिस्टम को बड़े और मद्य माकार की कंप्यों में लगाना स्यू इसका मतलब है फ्रेट इसका मतलब है कि मैं किसी भी कंपनी की कार्य प्रणाली में सुधार के लिए ऐसे सौफ्टवेर तयार करने में सहता करता था जिससे जिन्दगी आसान हो जाए स्यू, उधारन के तौर पर फ्रेड, उधारन के तौर पर कल की ही बात ले कल मैंने एक कंपनी में अपना सिस्टम लगाया उस कंपनी में गंभीर लेखांकन समस्या थी उन्होंने मुझे बुलाया और इस मामले में सियू ने न केवल सफलता पूर्वक एक किला जित लिया था बलकि वह इंटर्वियू लेने वाले की तरह भी नहीं लग रही थी और उसने ज़्यादा सब्दों का प्रयोग भी नहीं किया था वह फ्रेड के भारे में अधिक से अधिक उपयोगी जानकरी प्राप्त कर रही थी और वह अपने पहले नमबर के विशय पर बाते कर रहा था वह खुद जब आप पूल का प्रयोग करें तो यह तीन काम करें पहला आगे की और जुकें हतेली खोल कर आगे करें दूसरा पूल के आखरी अक्षर को थोड़ा खीचें तीसरा पीछे टिक जाएं और चुप हो जाएं हतेली खोल कर आगे की और जुकने के दो संकेत संप्रेसिस होते हैं पहला तो यह की बिना शब्दों के ही इससे यह पता चलता है कि आप खतरनाक नहीं है और दूसरा संकेती है कि इससे श्रोता को यह पता चलता है कि अब बाते करने की उसकी बारी है क्यूंकि आपने नियंतरन उसके हातों में सौप दिया है पूल की आखरी अक्षर को खीचने से यह लगबग एक सवाल की रूप में बदल जाता है जबकि यदि इसे न खीचा जाए तो यह एक वक्तव की तरह लगेगा उधारन के तौर पर ताकि बिजनस ज़्यादा अच्छे डंग से चल सके यानि यानि इससे लोगों की जिंदगी ज़्यादा आसान हो जाती है और वे अपने ग्रहकों को बहतर सिवाय दे सकते हैं आप जानती ही होंगी अधिकतर कंपनियों में कोई अच्छा सिस्टम नहीं होता यदि पुल और आखरी अक्छर को नहीं खीचा जाए तो यह एक विचार या वक्तव की तरह लगेगा जो अपमान जनक भी लग सकता है जब आप पुल का प्रयोग कर लें तो इसके बाद चुप हो जाएं अनंत सी प्रतीत होती खामोशी से न घवराएं और अपने ग्यान के मोती बिखेरने के लालत से बचें पुल के प्रयोग के बाद कुछ देर तक चुपी चा सकती है आपकी खुली हतोयली यह बताती है कि अब आपने बोलने की जिम्मेदारी संभावित ग्रहाग को दे दी है इसलिए अब आप उसे ही बोलने दे सुनने की देह भाशा यहां एक उधारन दिया जा रहा है कि पुल बनाने से किस तरह छुपी हुई पिरेड़नाओं को सामने लाया जा सकता है और संभावित ग्रहाकों से किस तरह जानकारी प्राप्त की जा सकती है नियंतरन दे देने के बाद आप पीछे की ओर टिक जाएं और अपने हाथ को अपनी हुड़ी पर रख लें और इस तरह मुल्यांकन की इस्थिती में आ जाएं इसे सुनने वाले को ततकाल या मालूम पड़ जाता है कि उसे बादचित शुरू करनी है क्योंकि आप पीछे टिके हुए हैं उधारण के लिए अगर आपको संभावित ग्रहक के आर्थिक स्वतंतरता को अपनी पहली प्रात्मिक्ता चुना है आप आपकी पहली प्रात्मिक्ता क्या है? संभावित ग्रहक आर्थिक स्वतंतरता आप आपने इसी को क्यों चुना? संभावित ग्राहक क्योंकि ये मतपूर है जिंदगी में जो भी करना चाता हूँ इसके लिए मुझे पैसो की जरुवत है आप आगे जुकते हुए हाथेली खुली रखकर यानि संभावित ग्राहक यानि मेरे पास अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा देने के लिए और आराम दे जिंदगी जीने के लिए पर्याप्त पैसा होना चाहिए आप आगे जुकते हुए हाथेली खुली रखकर आराम दे जिंदगी यानि संभावित ग्रहक, याने मेरे पास लंबी छुटियों पर जाने के लिए पैसा हो, मैं नई कार खरीच सकूँ और कभी-कभी थोड़ी बहुत विलास्ता की चीजे भी खरीच सकूँ आप उधारन के तौर पर संभावित ग्रहक, उधारन के तौर पर अगर मैं यातरग करना चाहूं तो मैं इस योग के बन सकूँ की यानी और उधारन के तौर पर इन दोनों पुलों का प्रयोग करने से आपका संभावित ग्रहग वह सब बताने लगेगा जो वह सोचता है, अनुभो करता है और विश्वास करता है और सबसे महत्वपुन बात यह है कि आप जादा बाते नहीं कर रहे हैं पुल एक तरह से खुले सवाल होते हैं, प्रस्थूतियों में उनका सरिष्टम प्रयोग तब होता है जब लोग अपने बारे में ज्यादा बाते न कर रहे हों या वे आपके सवालों का छोटा जवाब दे रहे हों जब आप पहली बार पुलों का प्रयोग करेंगे तो आपको अजीब लगेगा, खास कर तब जब आप बातुनी स्वभाव के हों, क्यूंकि पुल के प्रयोग के बाद बादचेत में कुछ देर तक खामोशी चा जाती है, पर आपके शुरोता को तो छोटे जवाब देने की आदत है, इसलिए उसे ये खामोशी पूरी तरह स्वभाविक लगती है, पुलों का प्रयोग मज़िदार होता है, क्यूंकि उनसे प्रस्तूतियां अधिक रोचक बनती है, और आपको मौन नियंतरण की शक्ती भी मिलती है, उपाय दो, सिर हिलाने की तकनीक, अधिकतर लो है कि शरीर को जुकाना या नीचे करना जो ये बताता है, मैं आपके सामने जुक जाता हूँ, मैं आपकी इक्छाओं के अधीन हूँ, तो यह एक तरह की जुकने की क्रिया है, सिर जुकाने की तकनीक के दो शशक्त उप्योग है, दे भाशा मतलब बॉडी लेंग्विज आ आपकी अंदूरी नी भावनाओं की बहारी अभिवेक्ती है, अगर आप सकारात्मक महसूस करते हैं, तो बोलते समय आपका सिर अपने आप नीचे की और हिलने लगेगा, अगर आप तथस्त अनुभव करते हों और फिर से जान बूच कर अपना सिर हिलाने लगें, तो आप सकारात्मक भावनाओं अनुभव करने लगेंगे, दूसरे शब्दों में सकारात्मक भावनाओं से सिर नीचे की और हिलने लगता है, इसके उल्टा भी बिल्कुल सही है, सिर हिलाने से भी सकारात्मक भावनाओं उत्पन होती है, अगर आप सकारात्मक महसूस करते हैं, त तो आप भी सिरहलाने लगेंगे। बले ही आप मेरी बातों से सहमत नहों। सहमती और सहोग प्राप्त करने का यह एक अदभूत मंत्र है। फिर अपने हर वाक्य को शाब्दिक सहमती के शब्दों के साथ समाप्त करे। है ना? क्या आप ऐसा नहीं करेंगे? क्या यह सही नहीं है? ठीक है ना? जब वक्ता और श्रोता दोनों अपने सिरहलाते हैं तो श्रोता को सकरात्मक भावनाओं का अनुभव होता है और उससे सकरात्मक परिणाम निकलने की अधिक संभावना होती है। सिर हिलाने की कला आसानी से सीखी जा सकती है। और एक सब्धा के भीतर आप इसे अपने body language संकेतों का इस्थाई हिस्सा बना सकते हैं। सिर हिलाने की तकनीक का दूसरा लाभ यह है कि इससे चर्चा आगे बढ़ती है। यह इस तरह होता है। जब आप एक खुला सवाल पूछ लेते हैं या एक पुल का उपयोग करते हैं और श्रोता जवाब देता है तो आप उसके जवाब देते समय अपने सिर को हिलाए। जब वह बोलना खत्म कर चुके तो भी अपने सिर को एक बार 30 सेकंड की दर से पांच बार हिलाना जारी रखें। सामान्य तरह 4 सेकंड बाद ही शुरोता दोबारा बोलना शुरू कर देता है और आपको अधिक जानकारी देने लगता है। और जब तक आप पीछे की ओर टिके हैं और आपका हाथ आपकी हुड़ी पर रहता है तब तक बोलने के लिए आप पर कोई भी दबाव नहीं होता है। इस तरह से आप एक प्रश्न करता की तरह नहीं लगेंगे। जब आप सुने तो अपने एक हाथ को अपने थुड़ी पर रखें और उसे धीरे धीरे थपथपाएं। इन संकेतों के अध्यन से ग्यात हुआ है कि इनसे संभावित ग्रहा को लंबे समय तक बोलते रहने का प्रोसाहन मिलता है। आप चित्र पर देख सकते हैं। पुरुस की थुड़ी सहलाना, महिला का थुड़ी सहलाना। उपाय तीन निउन्तम प्रोसाहक। जब दूसरे वेक्ति बोल रहा हो, तो निउन्तम प्रोसाहकों के द्वारा उसे बोलते रहने के लिए प्रोसाहित करें। निउन्तम प्रोसाहक यह हैं। अच्छा? ओ, सच? फिर क्या हुआ? नियुन्तम प्रुसाहक दूसरे वेक्ति द्वारा दी जा रही जानकारी की मात्रा में दोगुनी से भी अधिक वृद्धी कर सकते हैं सिरहिलाने की तक्नीक और पुलों के साथ मिल जाने के बाद नियुन्तम प्रुसाहक आपके सबसे प्रभावी यंत्र बन जाते हैं जिनके द्वारा आप अपनी प्रस्तूती को बहतर ढंग से जारी रख सकते हैं उपाय चार आखों पर काबु कैसे करें शोध से पता चलता है कि आमने सामने की प्रस्तूती में किसी व्यक्ति के दिमाग तक पहुँची जानकारी में से 87 प्रतिशत आखों के माध्यम से पहुँचती है 9 प्रतिशत कानों के माध्यम से और 64 प्रतिशत अन्य इंद्रियों के द्वारा उधारण के तौर पर अगर आपका संभावित ग्रहक आपके बोलते समय आपकी द्रिश्य प्रस्तूती की और देख रहा हो और आपका संदेश उसके द्वारा देखी जाने वाली चीज से संबंध न हो तो वह आपके संदेश का केवल 9 प्रतिशत ही ग्रहन कर पाएगा अगर आप यात्रा के बारे में बात करते समय एक घर की तस्विर बनाने लगेंगे तो उसे आपकी बात समझने में काफी मुश्किल होगी अगर आपकी बातें आपकी द्रिश्य प्रस्तूती से संबंध है तो भी वह आपके संदेश का केवल 25 से 30 प्रतिशत तक ही ग्रहन कर पाएगा और वह भी तब जब वह द्रिश्य प्रस्तूती की ओर देख रहा हो न कि सीधे आपकी ओर अधिक्तम नेत्र नियंत्रण बनाए रखने के लिए अपनी प्रस्तूती की ओर इशारा करने के लिए एक पैन का प्रयोग करें और साथ ही साथ आपका संभावित ग्रहाग जो देख रहा हो उसे शब्दों में इस्पस्ट करें इसके बाद आप नेत्र केंद्र उपकरण से अपने पैन को हटा ले और उसकी तथा अपनी आँखों के बीचों बिच रख लें और बोलते समय अपना सिर हिलाते रहें नेत्र नियंत्रन के लिए पैन का प्रयोग दी गए चित्र में पैन के उपर से अपने संभावित ग्रहाग की आँखों में देखें और पैन से इशारा वही करें जहां आप देख रहे हो इससे आपके संभावित ग्रहा के सिर पर चुम्बकी प्रभाव पढ़ने से वह सिर उठाकर आपकी आँखों में देखेगा और तब आप जो कह रहे हैं वह पूरी तरह से देखेगा और सुनेगा और आपके संदेश का उस पर अधिक्तम प्रभाव पढ़ेगा यह सुनिश्चित कर लें कि आप जब बोल रहे हो तो आपके दूसरे हाथ की हतेली दिख रही हो ताकि भैहिन वातावरण निर्मित हो सके उपाय पाँच प्रतिरूपण जब दो लोग एक दूसरे के साथ मांसिक रूप से एकाकार होते हैं तो उनके शरीर भी आपसी तालमेल दिखाने के लिए प्रेरित होते हैं और वे एक जैसी मुद्राएं यहां तक की एक जैसी हाव भाव अपना लेते हैं इस वहवार का उद्देश यह दोनों के बीश तालमेल बनाना और संगर्स टालना है इस सब्द वहिन व्यभार से आप यह कहते हैं मैं भी आपके जैसे ही हूँ और मैं आपसे तदा आपके दृष्टिकोंट से सैमत हूँ दूसरे व्यक्ति के साथ एकाकार होने के शुरुआत गर्बा वस्ता में ही हो जाती है जब हमारी देह क्रियाएं और दिल की दड़कन हमारी मां की ले से तालमेल बना लेती हैं इसी लिए प्रती रूपण एक ऐसी अवस्ता है जिसके प्रती हमारा स्वाभाविक जुकाव रहता है चित्र देखें मम्मी डेडी और रोवर परिडाम सरूप जिन लोगों के साथ हमारा तालमेल बैट जाता है हम अपने आप ही उनकी नकल करने लगते हैं आप इसे व्यवारिक बैठकों या समाजिक उत्सवों में उन लोगों के साथ होते देख सकते हैं जिनकी एक दूसरे से अच्छी पढ़ती है इसी कारण कई सालों तक एक साथ रहने के बाद लोग एक दूसरे की तरद दिखने लगते हैं फिर वे एक कुत्ता खरीद लेते हैं जो उन दोनों की तरद दिखता हो बंदर जो देखता है वही करता है अगले चित्र में खड़े दो लोग प्रती रूपन का उत्कृष्ट उधारन प्रस्तूत करते हैं वे एक जैसी मुद्राओं में खड़े हैं उन्होंने अपने गिलास एक ही तरह से पकड़े हुए हैं शायद उनके पेपदार्त भी एक ही हूँ उनकी पोशाक एक सी है और उनका शब्द प्रयोग भी एक जैसा है यदि एक वेक्ति अपनी जैब में हाट डालता है तो दूसरा उसकी नकल करता है अगर दूसरा अपने वजन को अपने दूसरे पेर पर डालता है तो उसका दोस्त भी वैसा ही करता है जब तक ये दोनों आपस में सहमत होंगे और उनमें तालमेल बना रहेगा तब तक प्रतिरूपन या प्रतिविंबन चलता रहेगा प्रतिविंबन दर्शाता है कि तालमेल बन चुका है प्रतिरूपन से सामने वाला वेक्ति सहज होता है यह तालमेल बनाने वाली एक प्रबल तकनीक है धीमी गती के वीडियो शोट से पता चलता है कि इसमें एक ही समय में पलक जपकाना, नतुने फुलाना, भुकुटी उठाना और यहां तक की पुतली फैलाना और सिकोड़ना भी शामिल है यह उलेखनी है क्योंकि इतने सुक्ष्म संकेतों की जान बूच कर नकल नहीं की जा सकती अच्छा तालमेल बनाना सामने वाले वैक्ती की देह भाषा और शाब्दिक भाषा को प्रतिबिम्बित करना ततकाल तालमेल बनाने का बहुत बढ़िया तरीका है जब आप किसी नए वैक्ती से मिले तो आप उसकी बैठने की मुद्रा, देहकोन, हाव भाव और आवाज के लहजे को प्रतिबिम्बित करें जल्दी ही उसे ऐसा लगने लगेगा कि आप में ऐसा कुछ है जो उसे पसंद आ रहा है वह शायद आपको इनके साथ मेरे स्वाभाविक तालमेल है कि श्रेडी में रखेगा ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वह आप में अपनी छवी देखता है प्रतिबिम्बन द्वारा तालमेल बनाना चेतावनी नई मुलाकात में प्रतिरूपन शुरू करने में जल्दी बाजी न करें जबसे मैंने अपनी पुस्तक बॉडि लेंगवेज लिखी है बहुत से लोग प्रतिरूपन तकनीकों के बारे में जागरुक और जानकार हो चुके हैं और इन तक्नीकों को 10 करोड से ज़्यादा लोग टीवी और वीडियो पर देख चुके हैं। प्रती रूपन से पहले कुछ मिनिट का इंतजार करने में अक्सर समझदारी होती है। पुर्शों और महिलाओं के बीच प्रती रूपन असमानता है। भावों की अभिवेक्ती के लिए पुर्शों और महिलाओं के दिमाग अलग-अलग तरह से बने हैं। अधिकतर महिलाएं चहरे के हाव भाव का सहरा लेती हैं, जबकि पुरुष शरीर की गतियों और संकेतों के द्वारा अपने भावों को अभिवेक्त करते हैं। सामानित एक महिला दस सेकेंड की सुनने की अवदी में वक्ता के भावों पर प्रतिकरिया देते हुए औसतन चहरे के छे भावों का प्रयोग करती हैं। उसका चहरा वक्ता की भावनाओं को प्रतिबिम्बित करता है। ध्यान से देखने वाले को ऐसा लगता है कि मानों दोनों महिलाओं के साथ एक साथ घटनाएं घट रही हूँ। यह दस सेकेंड की एक समान्य श्रिंकला दी जा रही है जिसमें एक महिला के चहरे से उसके सुने हुए भाव प्रदर्शित हो रहे हैं। महिलाएं वक्ता की आवाज के लहजे और देवाशा के द्वारा कही हुई बातों का मतलब समस्ती हैं और अपने समझे हुए भावो को अपने चहरे के भावो द्वारा व्यक्त करती हैं। ठीक यही पुरुष को करना होता है अगर उसे महिला का ध्यान अपनी तरफ खीचना हो या उसे सुनने के लिए मजबूर करना हो। उस पुरुष को अधिक बुद्धिमान, दिल्चस्प और आकरशक समस्ती हैं। जन्नता में भावनाओं को छुपाने की विकाशवादी आवसकताओं के कारण अधिकतर पुरुष सुनते समय मूर्तियों की तरह भाव हिन दिखते हैं ताकि संभावित आकरमन से बचा जा सके। यहां 10 सेकेंड की एक वैसी ही समान्य श्रिंखला है जिसमें एक पुरुष का चहरा उसके सुने हुए भाव दिखा रहा है। दुख, आश्चर्य, क्रोद, खुशी, भै, आकांशा। यह पुरुष की सुनने की शैली के बारे में मजाक्या दृष्टी है पर इसमें हमें सच्चाई की जलक दिखती है। सुनते समय पुरुष, जो भाव ही नकाब ओड लेते हैं, उससे हमें लगता है कि वे इस्तिती के नियंतरण में हैं, पर इसका यह अर्थ नहीं है कि उनमें भावनाय नहीं होती। ब्रेन स्कैन से पता चलता है कि महिलाओं की तरह ही पुरुष भी भावनाओं का उतना ही तीवरता से महसूस करते हैं, परंतु सब के सामने उसका इजहार करने से जिजगते हैं। पुरुष के वैवार को प्रतिबिंबित करने की कुझी यह समझ लेने में हैं कि वह अपने भावों का इजहार करने के लिए अपने पूरे शरीर का साहरा लेता हैं। पुरुष को प्रतिबिंबित करना काफी कठीन मानती हैं, पर अगर वे ऐसा कर लेती हैं, तो उन्हें इसके सकारात्मक परिणाम मिलते हैं। अगर आप एक महिला हैं, तो इसका मतलब यह है कि आपको अपने चेहरे के भावों को कम से कम करना होगा ताकि आप भयावा ना लगें। सबसे महत्वपूर बात यह है कि आप वह प्रतिबिंबित न करें जो आपकी राय में सामने वाला पुरुष महसूस कर रहा है। अगर आपकी राय गलत हुई, तो परिणाम विनाशकारी होंगे। आपको सिर्फिरा या अजीब समझा जाएगा। जो महिलाएं सुनते समय चहरा गंभीर बनाय रखती हैं, उन्हें पुरुष अधिक बुद्धिमान, कुशल वस्समझदार समझते हैं। उपाए 6. गती निर्धारित करना आवास का लहजा उतार चड़ाओ और बोलने की गती भी प्रती रूपन के दौरान एक से हो जाते हैं, ताकि तालमिल बहतर बन सके। इसे गती निर्धारित करना कहते हैं, और ऐसा लगता है मानो दो लोग एक ही सुर में गा रहे हों। आप अक्सर देखेंगे कि वक्ता अपने हाथों से ताल दे कर समय गीनता है, जबकि शुरोता अपने सर चुकाने की ले के द्वारा उससे तालमिल करता है। जब सम्मंद प्रगाड होते हैं, तो देह और भाषाई इस्थितियों के प्रतिविम्मिन में कमी आ जाती हैं, क्योंकि दोनों लोग एक दूसरे की आगे आने वाले भावनाओं का अनुमान लगा लेते हैं। दूसरे वेक्टी के साथ गती निर्धरन तालमिल बनाने का प्रमुक माध्यम बन जाता है। कभी भी सामने वाली वेक्टी से ज़्यादा तेज गती से न बोलें। सरविक्षन से पता चलता है कि यदि कोई उनसे ज़्यादा तेज गती से बात करता है तो कई लोग दबाव में आ जाते हैं। किसी वेक्टी के बोलने की गती उसके दिमाग द्वारा जानकारी के सचेतन रूप से विश्येशन करने की छमता दर्शाती है। सामने वाले वेक्ती के समान या उससे कम गती में बोले और उसके लहजे के उतार चड़ाओ को प्रतिबिम्बित करें। गती निर्धारण बहुत महतुपूर हैं। खास कर फोन पर अपॉइंटमेंट लेते समय क्योंकि वहाँ पर आवाज ही आपकी एक मात्र अस्त्र है। इसलिए आपको इस छेत्र में अभ्यास करने की आवशक्ता है। चैप्टर फूर सकरात्मक प्रभाव डालने की छ शशक्त तकनीके। चित्र देखें। खराप प्रभाव डालने के दो स्रेश्ट तरीके। पहला प्रभाव यानि फर्स्ट इंप्रेशन डालने के लिए आपको दोबारा अफसर नहीं मिलता है। शायद आपने अपनी दादी से यह सुना होगा। और यह बताने के लिए उन्हें कम्प्यूटर यंतरों की आवशक्ता भी नहीं पड़ी होगी। जिनके अनुसार चार मिनट से भी कम समय में लोग आपके बारे में 90 प्रतिशत राय बना लेते हैं। या यह कहें कि लोग तदकाल आपके बारे में कम से कम 25 निर्णय कर लेते हैं जिनमें आपकी उम्र, आय, सिक्षा, अधिकार, मितरता और विश्वशनियता समिलित हैं। वे तो यहां तक निर्णय ले लेते हैं कि बिना कोई गैरंटी लिए आपको कितना रुपय उधार दिया जा सकता है। सवभाग्य से इनमें से चार छेत्र ऐसे हैं जिन पर आपका थोड़ा बहुत नियंतरन होता है। यह हैं आपका हाथ हिलाने का तरीका, मुस्कुराहट, पोशाक और व्यक्तिगत स्थान। तकनीक पहला हतेली की शक्ति हमारी देभाशा यानि बॉड़ी लेंग्वेज के सरवादिक शशक्त संकेतों में से एक है हमारी हतेली का प्रयोग जिसे हम अक्सर अंदेखा कर देते हैं। जब इसका सही प्रयोग किया जाता है तो हतेली की शक्ति द्वारा प्रयोग करता को अधिकार और मोन प्रभूता मिल जाते हैं। हतेली के संकेत मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। उपर की ओर हतेली, नीचे की ओर हतेली और हतेली बंद करके नोकदार तरजनी। हर इस्थिती में शक्ती के अंतर को हम इस उधारण में दिखा रहे हैं। मान लीजे आप किसी को कमरे के अंदर ही दूसरी जगह पर जाने के लिए कहते हैं। हम यह माल लेते हैं कि आप अपनी आवाज का लहजा एक सा रखते हैं और अपने शब्द तता चेहरे के भाव भी एक से रखते हैं केवल आपकी हतेली की इस्थिती बदल जाती है उपर की ओर हतेली चित्र ए अभैदान का संकेत है और इस प्रातना पर जिस व्यक्ति से जगा बदलने के लिए कहा जा रहा है वो भैबीत महसूस नहीं करेगा यह संकेत आदिकाल से प्रयुक्त किया जा रहा है जब गुफा मानाओ इसके द्वारा यह बताता था तो उसके हाथ में कोई हतियार नहीं था जब आपकी हतेली नीचे की और मुड़ी होती है जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं वो यह महसूस करेगा कि उसे आदेश दिया जा रहा है और वो आपकी बात का बुरा भी मान सकता है खास कर तब जब उन्हें लगे कि आपको इस तरह आदेश देने का कोई अदिकार न अगर आप प्रस्तूती दे रहे हैं और हतेली को लगतार नीचे की और रख रहे हैं तो शुरोता आपको नकार देंगे चित्र सी में बताए गई उंगली एक तरह की प्रतिकात्मक छड़ी बन जाती है जिसके माध्यम से वक्ता शुरोता को प्रतिकात्मक रूप से पीट क उससे आत्म समर्पन करवाना चाता है उंगली दिखाना सबसे अधिक चिडाने वाला संकेतों में से एक है विशेशकर तब जब शुरोता वक्ता के शब्दों के साथ समय की ले बना रहा हो नीचे हतेली और उंगली दिखाने के संकेत पर किये गये सोध से पता चलता है कि शुरोता इन संकेतों का प्रयोग कर रहे वक्ताओं को अधिक आकरामक, शक्तिसाली, घमंडी या अखड बताते हैं और वक्ताओं दोरा क्या कहा गया या ठीक से नहीं बता पाते ऐसा इतले होता है क्योंकि शुरोता तो वक्ता के दृष्टिकोंड के बारे में ही निर्ण आप पहेंगे कि इस्थितियों के सम्मिर्षण से आप अधिक आरामदे मोहल बना सकते हैं और अपने शुरोताओं पर अधिक सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं हाथ मिलाना गुफा मानव युग का अफशेश है जब भी गुफा मानव मिलते थे वे अपने हाथ आगे करके हथेलियां उपर करके यह दिखाते थे कि उन्होंने कोई भी हथियार नहीं पकड़ा या चुपाया है हावा में हथेलियां उठाने का यह संकेत सद्यों शंसोदिद हुआ है और एक हथेली उठी हुई या हृदय पर हथेली जैसे बहुतेरे संकेतों में बदल गया है इस प्राचीन अभिवादन प्रतीक का आधुनिक प्रकार है हथेलियों द्वारा एक दूसरे को जकड़ा जाना और हथेलियों को हिलाना यह मुलाकात के प्रारंब और अंत दोनों वक्त होता है हम पहले ही बता चुके हैं कि किसी आदेश में हथेली उपर और हथेली नीचे की इस्थितियों का क्या प्रभाव पड़ता है आईए इसे ध्यान में रखते हुए हम हाथ मिलाने में इन दोनों इस्थितियों की प्रासंगिक्ता खोजें कलपना कर लें कि आपने किसी नए व्यक्ति से हाथ मिलाकर अभिवादन किया है तीन मूलभूत प्रतिकिर्याओं में से एक संप्रेशित होगी पहला अधिकार यह व्यक्ति मुझ पर हावी होने का अधिकार जमाने का प्रयास कर रहा है बहतर होगा कि मैं चोकस रहूं दूसरा समर्पन मैं इस व्यक्ति पर अधिकार जमा सकता हूं यह वही करेगा जो मैं चाहूंगा तीसरा समानता मैं इस व्यक्ति को पसंद करता हूं हम दोनों की खुब जमेगी यह प्रतिक्रियाएं अचेतन द्वारा संप्रेसित होती है। अधिकार संप्रेसित होता है जब आप अपने हाथ को घुमा लेते हैं ताकि आपकी हतेली हाथ मिलाते समय नीचे की ओर रहे। आवश्यक नहीं है कि आपकी हतेली बिलकुल नीचे फर्ष की ओर ही रहे। हो सकता वरिष्ट प्रबंदन अधिकारियों के समूर के अध्यन से यह बात सामने आई कि न केवल उन में से 42 ने हाथ मिलाने की पहल की बलकि हाथ मिलाने के प्रबल नियंतरन का भी प्रयोग किया हाथ मिलाने की यह शैली तालमेल बनाने के लिए अच्छी नहीं है क्योंकि अधिकतर लोगों को यह आकरांत करने वाली लग सकती है यह पुर्षो द्वारा ही अधिक इस्तिमाल की जाती है ठीक उसी तरह जिस तरह कुत्ते अपने पीट के बल लेट कर और अकर्मण करता को अपना गला दिखा कर अपना समर्पन दर्शाते हैं अधिकार पूर्ण हाथ मिलाने से उल्टा है अपनी हथेली को उपर की और रखना यह विशेश तोर पर तब प्रभावकारी होता है जब आप दूसरे व्यक्ति को नियंतर देना चाहते हैं या उसे यह समझाना चाहते हैं कि वह नियंतर में हैं हाथ मिलाकर तालमेल कैसे बनाया जाए हाथ मिलाकर तालमेल बनाने के दो नियं है पहला अपनी हथेलियों को सीधे रखे न कि अधिकार पूर्ण मुद्रा में नहीं समर्पन की मुद्रा में बलकि समान इससे हर एक आराम दे वभैहिन महसूस करेगा दूसरा आप भी उतना ही दबाव डालें जितना आप पर डाला जा रहा है चित्र समानता इसका यह मतलब निकलता है कि यदि आपको दस लोगों के किसी सम्हू से मिलवाया जा रहा है तो आपको कई बार अपने दबाव को बदलना पड़ेगा और हाथ के कोडों में भी कई तरह के समंजस्चिक करने पड़ेंगे हाथ मिलाने की इस शैली में न कोई विजेता होता है नहीं पराजित और नहीं कोई डरा हुआ महसूस करता है इससे हर वेक्ति आराम दे इस्तिती में होता है और वह नए विचारों के प्रती रूची दिखा सकता है क्योंकि तब हम एक दूसरी के प्रती कम निरनेकारी होते हैं हाथ ऐसे न मिलाए नए लोगों का डबल हेंडर या दोनों हाथों से अभिवादन न करें हाला कि इसका लक्ष, स्वागत, गर्मजोशी और प्रगारता की भावनाय संप्रेसित करना होता है पर सामने वाले पर इसका बिल्कुल उल्टा प्रभाव होता है उसे लगता है कि आप गंभीर नहीं हैं कम विश्वशनी हैं या आप छुपे हुए उद्देश्यों से प्रेरित हैं हमेशा एक हाथ से ही हाथ मिलाना चाहिए चित्र नए लोगों से हाथ मिलाते समय दोनों हाथों का परयोग न करें तकनीक 3 बाए हाथ में सामान पकड़ना यह तकनीक पहली नजर में साफ दिख जाती है पर बहुत कम लोग इस ओर ध्यान देते हैं पोल्डर, कागच, ब्रीफकेस, पर्स या ग्लास अपने बाए हाथ में पकड़ने की आदट डालें हम एक दूसरे से हाथ मिलाते समय अपने दाए हाथ का प्रयोग करते हैं इसी तरह कुर्सी खिसकाने और अलविदा करने के लिए भी दाए हाथ का प्रयोग करते हैं उधारन के तौर पर अगर आपको किसी से मिलवाया जाता है और आपने अपने दाए हात में कोल्डरिंग पकड़ रखा है तो आपको अपने कोल्डरिंग को अपने बाए हात में थामने के लिए मजबूर होना पड़ता है अगर आप ऐसा सफलता पुर्वक कर भी ले और किसी के जूते पर एक बुन भी न गिरे तो भी नए व्यक्ति को एक ठंडा गीला हाथ मिलता है और उसके लिए यही आपका पहला प्रभाव होता है ठंडा और गीला अगर आप दाए हाथ में दास्तवेच पकड़े हों दर्वाजा खोलने कुर्सी खिसकाने या हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ बदलते हैं तो आपके हाथ से दास्तवेच गिर सकते हैं और आपको मूर्क समझा जा सकता है तकनीक चौथा मुस्कुराहट की शक्ति इंसान ही इकलोती प्राणी है जो होटो को पीछी करके अपने दाथ दिखाता है पर आपको काड़ता नहीं है मुस्कुराने का उद्गम एक तुस्ति करन संकेत के रूप में हुआ है और बंदरो और चिंपांजियो द्वारा भी इसका प्रयोग यही दर्शाने के लिए किया जाता है कि वे धमका नहीं रहे हैं इस संकेतों में हमारे शोद दर्शाते हैं कि आप इसका जितना अधिक इस्तमाल करेंगे लोग आपके उतने ही पास खड़े होना चाहेंगे आपको अधीक देखना चाहेंगे, आपको छूने के लिए अधीक प्रेरित होंगे और आपके साथ लंबे समय तक रहना चाहेंगे दूसरे शब्दों में आपके बिजनस और व्यक्तिकत जीवन के लिए मुस्कुराहट बड़े फायदे की चीज है क्योंकि यह दर्शाती है कि उनको आप से कोई खतरा नहीं है हमें से हर एक के शरीर के चारो और दूरी का एक बुलबुला होता है जिसे व्यक्तिकत इस्थान, परस्नल स्पेस के नाम से जाना जाता है इसकी चोड़ाई जनसंक्या गनत्तों पर निर्भर करती है और उस संस्कृति पर भी जिसमें वह व्यक्ति रहता है उधारन के तौर पर अधिकतर मद्यमवर्गी लोग जो अंग्रेजी भाशी देशों से आते हैं उनकी व्यक्तिकत इस्थान की आवशक्ता 46 cm यानी 18 इंच होती है और इसलिए बिना डर की इस्थितियों या सहज समाजिक इस्थितियों में वे एक मीटर दूर खड़े रहते हैं यूरोप, भुमद्य सागर और दक्चनी अमेरिका के कई हिस्सों में व्यक्तिकत इस्थान अवशक्ता 30 cm यानी 12 इंच तक कम होती है इसका मतलब या है कि वहां के निवासी एक दूसरे के इतने पास आराम से खड़े रह सकते हैं जिसे अधिकतर पश्चीमी देशों में गुसपैट करने वाला समझा जाएगा चित्रदो भुमद्य सागरिय देशों में खड़े होने की दूरी चित्रदो में अगर दोनों लोग भुमद्य सागरिय देशों से हैं तो वे इस दूरी पर एक दूसरे के साथ सहस्ता का अनुभाव करेंगे पर अगर इनमें से एक लंदन का हो और दूसरा रोम का तो लंदन वसी शायद यह समझेगा कि सामने वाला अधिक प्रगारता या अकर्मकता का प्रदशन कर रहा है अगर आप किसी के पास खड़े हैं और आप देखते हैं कि हर बार जैसे ही आप उसके पास जाते हैं सामने वाला थोड़ा पीछे हड जाता है तो आप दूरी बनाए रखें और उसके अधिक पास जाने का प्रयास न करें इसके द्वारा वह बता रहा है कि सहजता का अनुभव करने के लिए उसे इतना व्यक्तिकत इस्थान चाहिए एक बहुत समवेदन शील विशय अंग्रेजी न बोलने वाली कई संस्कृतियों में इसपर्स को संप्रेशन की शशक्त अभिवेक्ति माना जाता है और इन संस्कृतियों में यह प्रभावी संप्रेशन के लिए आवशक होता है इस तरह के मावलों में आपकी रणिती बिलकुल आसान है जितनी बार आपको च्छुआ जा रहा है उतनी ही बार आप इसपर्स को लोटाएं अगर सामने वाला आपको नहीं चु रहा है तो आप भी उसे न चुएं उधारन के तौर पर अगर वह वैक्ति इतावली या फ्रांसिसी हो और लगातार आपको च्छु रहा हो तो आपको भी उसे च्छुना पड़ेगा अन्यता वह यह सोच सकता है कि आप उसे पसंद नहीं कर रहे हैं कपड़े आपका शरीर का 90 प्रतिशत तक हिस्सा ढखते हैं और इसलिए आपकी पोशाक का लोगों पर काफी प्रभाव पड़ता है आपकी कपड़ों से आपकी विश्वशनियता, योग्यता, अधिकार, समाजिक सफलता वो व्यवशाइक इस्थिती का अनुमान भी लगाया जाता है हाला कि इस खंड में हम पोशाक के सभी पहलूं का विश्लेशन करने नहीं जा रहे हैं फिर भी मैं आपको उचित पोशाक का फार्मूला बता देता हूँ इस छेत्र में महिलाओं से अधिक गलतिया हो सकती हैं क्योंकि महिलाओं के पास पुर्षों की अपेक्छा, पोशाक की अधिक शैलिया, रंगवड डिजाइन होते हैं हालाकि अधिकांश पुर्षों के पास कम चुनाओ, मतलब कम कपड़े होते हैं फिर भी अधिकांश पुर्षों के पास इतनी बुद्धी नहीं होती कि वे मैचिंग का ध्यान रख सकें आदमी और शर्कस के जोकर में क्या आंतर होता है? जोकर जानता है कि वह अजीब कपड़े पहने हुए हैं इसके अलावा आंठ में से एक पुरुष, लाल, नीले या हरे रंग के प्रती रंग अंधत्व का शिकार होता है उचित व्यवसाइक पोशाक का रहस्य इस सवाल के जवाब में छुपा है आपका संभावित ग्रहाग आपको किस तरह की पोशाक में देखना चाहता है उनकी राय में विश्वशनिय खुस मिसाज, अधिकार पूर्ण, समस्दार, सफल और मिलनसार लगने के लिए आपको किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए आपको कौन सा सूट, शर्ट, ब्लाउज, टाई, सकट, जूते, घड़ी, मेकप या हैर स्टैल चुनना चाहिए उनकी राय में आपकी राय में नहीं याद रखें आपके संभावित ग्रहाग का विचार अधिक महत्वपूर्ण हैं इसलिए उसी के हिसाब से कपड़ों का चेहन करें या हर इलाके में अलग होता है और जलवायू के मान से पोशाक की स्चैलिया भी बदलती हैं पर आप अपने इलाके के सफल लोगों की मानक वेशभूशा के माप दंडों के अनुरूप ही अपनी वेशभूशा चुने कुछ लोग कहेंगे पर रिचार्ड ब्रैंसन और बिल केट्स को देखिए वे तो ऐसे कपड़े पहनते हैं मानो अभी हवदार सुरंग में से निकल कर आ रहे हूं ये लोग अपवाद हैं नियम नहीं अगर हम सब इनी की तरह कपड़े पहनने लगे तो दूसरे हम पर विश्वास करना या हमारा अनुसरण करना बंद कर देंगे अगर आप दुनिया के सबसे सफल निताओं और बिजनसमेन को देखेंगे तो आप पाएंगे कि उनकी वेश्वुशा इस्तरिय होती है और यही सबसे सुरक्षित मानक है अपनी पसंद या अपने आराम के हिसाब से अपने कपड़ों का चैन करके स्वेम की रह में बाधा खड़ी न करें अपने संभावित ग्रहा की अपेक्छाओं के हिसाब से कपड़े पहनें अपने संभावित ग्राग की तरह के कपड़े पहनने से वे आराम देतों अनुभव करेंगे पर इसका अर्थ यह नहीं है कि वे आपका अनुसरन करना चाहेंगे चेप्टर पाँच देह भाषा, बॉडी लेंग्विज, संकेतों को किस तरह पढ़ें? कई लोग इसपस्ट चीज़ों को नहीं देख पाते, आप क्या देख पाते हैं? हम में से शायद हर कोई यह जानता है कि उनके वैभार से उनका दृष्टिकोंड समझा जा सकता है जब मैंने 1976 में बॉडी लेंग्विज लिखी थी, तब मुझे भी आवास नहीं था कि दुनिया पर इसका इतना ज्यादा प्रभाव पड़ेगा इसकी 33 भाषाओं में 40 लाग से अधिक प्रतियां बिकी हमारे मूल दे भाषा यानि बॉडी लेंग्विज शोद और उसके बाद हुए अंगिनत अधियनों से यह पता चलता है कि आमने सामनी की मुलाकातों में आपके श्रूताओं पर आपके संदेश का प्रभाव इस तरह होता है शब्द समग्गर प्रभाव का 7-10 प्रतिशत स्वर समग्गर प्रभाव का 20-30 प्रतिशत दे भाषा बॉडी लेंग्विज समग्गर प्रभाव का 60-80 प्रतिशत यह दर्शाता है कि आपके देखने का ढंग, हाव-भाव, मुस्कुराहट, वेश-भूशा और चलने के तरीके से सामने वाले पर सबसे अधिक प्रभाव पढ़ता है आपके द्वारा प्रयुक्त शब्दों के प्रभाव से तीन गुना अधिक मत्वपूर होता है शब्दों को कहने का आपका तरीका पढ़ने के तीन नियम नियम पहला, संकेत समू को पढ़ना हर भाषा की तरह दे भाषा भी शब्दों, वाक्यों, वाक्यान्षों और विरामों से मिलकर बनती है हर संकेत एक अकेला शब्द है जिसके कई अलग-अलग अर्थ हो सकते हैं जब आप एक शब्द को दूसरे शब्दों के साथ एक वाक्य में रखते हैं तभी आप पूरी तरह इसका अर्थ समझ सकते हैं संकेत जिन वाक्यों में आते हैं उन्हें हम संकेत समू कह सकते हैं कभी भी किसी संकेत का अकेला विशलेशन न करें उधारन के तौर पर सिर्ख हो जाने के कई मतलब हो सकते हैं जिसका सही अर्थ उसी समय दिखाई दे रहे अन्य संकेतों पर निर्भर करता है सही अर्थ समझने के लिए हमारे पूरे संकेत समू को पढ़ें जो कम से कम तीन संकेतों से मिलकर बना हो चित्र देखें पहला आलोचनात्मक मुल्यांकन संकेत समू एक सामान्य आलोचनात्मक मुल्यांकन संकेत समू दर्शाता है शरीर के सामने एक हाथ दूसरा हाँ चेरे पर अंगुठा थुड़ी को सहारा देते हुए पैर आर पार और भौवें चड़ी हुई कभी भी अकेले संकेत को पढ़ने का प्रयास न करे ऐसा नाक में खुजली के करण भी हो सकता है पुस्तक के इस खंड में हम संकेतों का एक-एक विशलेशन तो करेंगे पर सामान्य तह संकेत इस तरह नहीं देखे जाते हैं वे तो समूहों में दिखते हैं नीयम दूसरा प्रिश्ट भूमी का विचार करे संकेत समूहों का विशलेशन उस प्रिश्ट भूमी में होना चाहिए जिसमें वे नजर आते हैं उधारन के तोर पर अगर कोई वेक्ती बस स्टेंड पर अपने हाथ और पैर आर पार बांद कर खड़ा हो उसकी थुड़ी नीचे हो और मौसम ठंडा हो तो इस बात की संभावना अधिक है कि उसे ठंड लग रही है न कि वह सुरक्षात्मक पुद्रा में है अगर कोई इनी संकेतों का प्रयोग तब करता है जब आप मेज पर उसके सामने बैठ कर उसे अपना विचार बेचने का प्रयास कर रहे हो तो इसी संकेत समू का आप ये अर्थ निकाल सकते हैं कि वह व्यक्ति परिस्थित्यों में आकर शायद नकरात्मक या सुरक्षात्मक रुख अपना रहा है नियम 3 सांस्कृतिक भिन्नताओं का ध्यान रखें एक संकेत जो एक देश में एक चीज़ का प्रतीक होता है दूसरे देश में वह किसी दूसरी चीज़ का प्रतीक हो सकता है उधारन के तौर पर चित्र तीन में दर्शाई अंगूठी मुद्रा का अर्थ पस्चीमी देशों में आम तोर पर ओके या अच्छा होता है इसका ओके अर्थ उन सभी देशों में मानने है जहां पस्चीमी टेलेविजन कारकरम देखे जाते हैं और हाला कि पूरी दुनिया में यह अर्थ फैल रहा है परन्तु कई जगहों पर इस मुद्रह का अलग उद्गम और अर्थ भी होता है उधारन के तौर पर फ्रांस में इसका अर्थ शून्य या कुछ नहीं होता है जापान में इसका अर्थ पैसा होता है और कई भुमद्द सागर्ये देशों में यह योन अपमान का संकेथ है मूलभू देभाषा के अधिकतर संकेथ हर जगह एक से होते हैं जब लोग खुश होते हैं तो वे मुस्कुराते हैं जब वे दुखी होते हैं या गुसा होते हैं तो वे भौणे चढ़ा लेते हैं या नाक फुला लेते हैं। सिर हिलाने का अर्थ भी हर जगा हां या सकारात्मक होता है। और जैसे पहले ही बताया जा चुका है कि यह संकेत सिर जुकाने का एक तरीका है। मुस्कुराहट शायद जन्मजात होती है क्योंकि जिन लोगों में बच्पन से ही देखने की शक्ती नहीं होती और जो इसे वास्तों में कभी नहीं देख पाते वे भी इसका प्रयोग करते हैं मैं इस खंड में देभाशा संकेतों का एक आसान शब्द को स्प्रस्तूत करना चाहूँगा जो अधिकतर संस्कृतियों में समान है और ये ऐसे संकेत हैं जो आमने सामने की प्रस्तितियों में आपके सरवादिक काम आएंगे महिलाएं क्यूं बहतर समझ सकती हैं जैसा हमने अपनी पुस्तक Why Men Don't Listen and Women Can't Read Maps में लिखा है पुर्षों का दिमाग छोटे छोटे शब्द हीन और स्वर संबंदी संदेश समझने के लिए पूरी तरह अनुकूल नहीं होता है इसलिए महिलाएं कई पुर्षों को दूसरे की आवशक्ताओं या भावनाओं के प्रती लापरवा या असमवेदन्चिल समझती हैं सारवजनिक इस्थानों पर महिलाएं कई बार पुर्षों से यह कहती है क्या तुमने मेरी आख का इशारा नहीं देखा दा तुमें यह समझ जाना चाहिए था कि मैं पाटी छोड़कर घर जाना चाहती थी वह आख का इशारा बहुत सी महिलाओं को साफ समझ में आ सकता है पर बहुत से पुर्षों को यह बिल्कुल भी समझ में नहीं आता पुरुष निस्थूर नहीं होते उनका दिमाग ही इस तरह से नहीं बना होता है कि वे देभाशा के सुक्ष्म संकेतों को पड़ सकें जब कोई महिला कहती है कि उसे कोई व्यक्ति समू के विचार से आथ या असमत दिख रहा है तो वह वास्तों में चोट या असमती देख रही है उसे यह पता चल जाता है कि किस व्यक्ति की देभाशा समू से अलग जा रही है अधिकतर पुर्षों को आश्चर होता है कि महिलाएं किस तरह असहमती, गुसा, चलाकी और चोट को देख सकती हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अधिकतर पुर्षों के मस्तिस्क देख भाषा के सुक्ष्वर्णन पढ़ने के लिए उतने सक्षम नहीं होते जितने की महिलाओं के होते हैं इसलिए आमने सामने की मुलकात में किसी महिला से जूट बोलने का प्रयास करना ना समझी होगी फोन पर ऐसा करने में कम जोकिम है हर रोज 15 मिनट का समय निकालें लोगों के संकेतों को पढ़ें और स्वयम के संकेतों के बारे में भी सचितन जागरुकता विक्सित करें देख भाषा पढ़ने की सबसे अच्छी जगा वह होती है जहां बहुत से लोग आपस में मिलते और चर्चा करते हैं हवाई अड़ा मानविय संकेतों के सातों रंगों के अवलोकन के लिए बहुत अच्छी जगा है क्योंकि वहाँ पर लोग खुले आम, उत्सुकता, गुसा, दुख, खुशी, बेता भी और दूसरी भावनाओं का इजहार संकेतों के माध्यम से करते हैं समाजिक समारो, व्यवसाइक बैटके और गोस्तिय भी अध्यन के उपजाओं मैदान हैं टीवी देखना भी सीखने का एक बहतरीन तरीका है आवाज को बन कर दें और केवल तस्वीर देखकर ही यह समझने का प्रयास करें कि क्या हो रहा है कुछ मिन्टों बाद आवाज चालू करके आप यह जाज कर सकते हैं कि आपका शब्द हीन अध्यन कितना सही है आपको बहुत अधिक समय नहीं लगेगा जब आप बिना आवाज के पूरा कारेकरम देख सकेंगे और क्या हो रहा है यह समझ सकेंगे जिस तरह की गूंगे बहरे लोग समझ सकते हैं एक वीडियो कैमरे का प्रयोग करके प्रस्तूती देते हुए स्वेम की फिल्म बनाएं और इसे बिना आवाज के चालू करें और अपने दोस्तों या रिष्टेदारों से अपनी प्रस्तूती का मुल्यांकन करने को कहें यहां पर हम सबसे अधिक प्रयोग में आने वाले देखा संकेतों की संदर्व सूची दे रहे हैं जो आपकी प्रस्तूती के दोरान साहिक सिद्ध होगी हाथ बांधना कुछ विचार और उद्गम शरीर के सामने हाथ बांधना या शरीर के सामने हाथ आड़े रखना एक असंबंद और सुरक्षात्मक दृष्टिकोंड दर्शाता है यह एक जन्मजात संकेत है और सत्तर प्रतिशत लोग अपनी बाई बहां को दाई बहां के उपर बानते हैं इस आदत को बदलना लगबग असंबं सा प्रतीत होता है इसका उद्देश यह है कि किसी भी प्रकार के आकर्मन से दिल और फेफडों की सुरक्षा हो जाए और अधिकतर वानर अत्वा वनमानुष भी इसी वज़े से इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं चित्र या किसी सक्त चने को फोड़ने की तरह है इस संकेत में किये गए शोद बताते हैं कि सुनते समय जो श्रोता इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं वे उन लोगों से 38 प्रतिशत कम समझते हैं जो खुली इस्थिती में होते हैं जब प्रस्तुत करता के प्रदर्शन के बारे में उनसे पूछा गया तो हाथ बांदने वाले लोगों ने छोटे वाक्यों का प्रयोग किया नजरे कम मिलाई, पीछे टिक कर अधिक बैठे और प्रस्तुत करता के प्रदर्शन के प्रती अधिक अलोशनात्मक रूख अपनाया बजाए उन शोताओं के जो बिना हाथ बांदे बैठे थे हाथ बांदने के कई सुक्ष्म तरीके होते हैं जैसे आधे हाथ बांदना चित्र चार अपने आप से हाथ मिलाना चित्र पाच जो उस इश्पस का अवशेस है जो आपके घवरा जाने पर आपके माता पिता आपका हाथ पकड़ा करते थे और दोनों हातों से कोई चीज पकड़ना चित्र छे, दोनों हातों से पर्स, ग्लास या फोल्डर पकड़ने का उद्देश से सुरक्षा का एसास प्राप्त करना होता है, क्योंकि उस इस्ति में आपके हाथ सरीर के सामने होते हैं, दूसरे हाथों में पहनी अंगूठी, घड या शट के बटन घुमाने से भी वही परिणाम मिलते हैं, चित्र साथ दर्शाता है कि दाए हात पर बैठा व्यक्ती सही प्रिष्ट भूमी में संकेतों के समू का प्रयोग कर रहा है, वह हात बानने की मुद्रा का प्रयोग कर रहा है, उसके पैर खुले हैं, पुरुष आ वह बाकी दोनों लोगों से खुद को उपेक्षित महसूस कर रहा है, जबकि वे दोनों लोग प्रति बिम्बिन के द्वारा एक दूसरे के साथ तालमिल बना रहे हैं, चित्र साथ दाई और बैठा व्यक्ती उपेक्षित महसूस कर रहा है, कारण और परिणाम की समस्या, उधारन के तौर पर माले कि कोई व्यक्ती नकारात्मक, सुरक्षात्मक सबसे अलग या विरोधी महसूस कर रहा है, इस बात की काफी संभावना है कि वह अपने रवये को अपने सीने के आर पार हात बांद कर शब्द हिन संकेत में व्यक्त करेगा, हमें शोच से यह भी पत नकारात्मक हो जाता है, यह साधारन परयोग करके देखें, पीछे की ओर टिक जाएं और अपने हाथ को सीने पर कस कर बांद लें, आप कैसा अनुभाव करते हैं, बंदा हुआ, असभागी, असम्मिलित, अधिनें से पता चलता है कि आपने किसी भी कारण से सीने के सामने ह हात बांदा हो, तो आपको इस संकेत के नकारात्मक प्रभावों का अनुभा होने लगता है, यह कारण और परिडाम की इस्थती है, आदतन हात बांदने वालों का हमेशा यह दावा रहता है कि वे इस मुद्रा में अधिक आराम दे मैसूस करते हैं, क्योंकि हात बांदने क संकेत से उन्हें उसके साथ जुड़ी भावनाओं का भी अनुभा होता है, अगर आप यह विश्वास न भी करें कि हात बांदना एक नकारात्मक संकेत है, तो भी आपका श्रोता अचेतन रूप से आपको नकारात्मक या गैर मिलनसार समझ बैठेगा, इसी कारण एक पहला, अपने शब्द कोश में से हात बांदने की मुद्रा हटा दें, अगर आपने ऐसा नहीं किया, तो आपके श्रोता आपकी बातें पूरी तरह से नहीं समझ पाएंगे, वे आपके प्रती अधीक आलोचनात्मक रुख अपनाएंगे और आपको कम पसंद करेंगे, चर्चा में अधीक भाग लेना चाहेंगे, बिना हथे वाली कुर्सियों को अधीक पास न रखें, क्यूंकि इससे श्रोता एक दूसरे के संपर्क से बचने के लिए हात बांदनेंगे, तीसरा, अगर आपके श्रोता हात बांद कर बैठे हैं, तो आप उनकी मुद्रा को ब चागत दे सकते हैं या उन्हें गर्म पे दे सकते हैं, हात से चहरे को चूना, कुछ निशकर्ष और स्त्रोत, वे सभी शूत करता जिन्होंने हात से चहरे के संकेत का अधेयन किया है, सहमत हैं कि इसका संबंद नकारात्मक भावनाओं से है, पश्चिमी और अधिकतर यूर जो धार्मिक कारणों से सिर्थ चूने से बचते हैं, पर जूट बोलते समय उनके पैरों की हरकत बढ़ जाती है, चित्र हात से चहरे चूने के मौलिक संकेत, बच्चों में आम तोर पर देखा जाता है कि जूट बोलते वक्त वे अपना चहरा चुपा लेते हैं, व्यसकों में भी यह चित्र आठ की तरह देखा जा सकता है, जूट बोलते समय नाक की सवेदन शीलता बढ़ जाती है, जिसके करण नाक से पर्ष बढ़ जाता है, चित्र नौ में देखा जा सकता है, आखों को हाथ से चुपाने से हम वह नहीं देखते, जो हम नहीं देखना चाते, या जिस पर हमें विश्वास नहीं होता। चित्र दस, यह आँक मलने की मुद्रा का उद्गम स्रोत है। चित्र ग्यारा वबारा, कान मलना, सरगरदन को खुजाना भी यह संकेत देता है कि व्यक्ति अनिस्चित है या जो कहा जा रहा है उस पर वह विश्वास नहीं कर रहा है कुछ उपयोगी तकनीके पहला हमेशा हाथ से चहरे को छूने के संकेते को समूहों में और उनकी प्रिष्ट भूमी में पढ़ें कभी भी नाक की खुजली को दोके का संकेत न समझें दूसरा अपनी प्रस्तूती के दौरान हाथ से चहरे के स्पर्ष संकेतों से हमेशा परहज करें क्यूंकि उनके प्रयोग से आपके श्रोता आप पर कम विश्वास करेंगे वीडियो कैमरे के सामने अभ्यास करें या शीशे के सामने खड़े होकर रिहरसर करें ताकि चहरे को छूने की आपकी आदत खत्म हो जाए तीसरा अगर आपकी प्रस्तूती के दौरान कोई हाथ से चहरे को इसपर्स संकेत का प्रयोग कर रहा हो तो यह करें मुझे लगता है कि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं क्या आप बताएंगे कि आपका सवाल क्या है इसका ज्यादा प्रबल तरीका यह है आपकी देवहशा बता रही है कि आप कुछ पूछना चाहते है क्या आप बताएंगे कि आपका सवाल क्या है इस आखरी प्रेशन को पूछते समय सावधानी बढ़तें क्योंकि यह कई बार अपमान जनक लगता है यह व्यवसाइक प्रदर्शन करताओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है पहला सिर जुकाना जब हम उस चीज में रूची लेते हैं जो हम देख या सुन रहे हैं तो हम अपने सिर को एक और जुकाते हैं अगर आपका संभावीद ग्रहाग अपना सिर एक और जुकाय हुए हो तो प्रस्तुती जारी रखे अगर उसका सिर सीधा होता है या इधर उधर हिलने डूलने लगता है या उसका सिर उसके सीने पर गिर जाता है तो उसका ध्यान अपनी और दुबारे खीचें या बाच्चित के दिशा बदले दूसरा, गाल पर हाथ रखना यह आपकी प्रस्तूती का सकारात्मक मुल्यांकन दर्शाता है हाथ गाल पर टिका रहता है पर सिर को सहरा नहीं देता उंगली सामान्य तहा कनपटी को छूती है ज़िस सिर हाथ के सहारे टिकने लगते तो इसका यह मतलब है कि श्रोता की रूची घट रही है तीसरा, चश्मे की नोक चूसना कोई व्यक्ति पैन, पैंसिल या अपने होड भी चूस सकता है यह मुल्यांकन का एक तरीका है और तब देखा जाता है जब व्यक्ति किसे निर्ने पर पहुँचने का प्रयास करता है परन्तु यह निर्ने लेने से रोकने का भी लक्षण हो सकता है क्योंकि उसके मुँ में कोई चीज होने के कारण वह जवाब देने की अवशिक्ता महसूस नहीं करता चौथा, सामने जुकना हम उन लोगों या वस्तूओं के नजदीक आते हैं जो हमें रोचक या आकरशक लगते हैं इसे शुरुवात करने वाले व्यक्ति की इस्थिती न समझ ले क्योंकि दोनों ही एक जैसे दिखते हैं परन्तु उसके दोनों हाथ घुटने पर रहते हैं और ऐसा लगता है जैसे आदमी दोर लगाने वाला हो शायद दर्वाजे की ओर पांचवा मिनार यह संकेत एक आकी संकेत की तरह पढ़ा जा सकता है और इससे एक ठंडे किन्तु विश्वास पूर्ण रविया का पता चलता है सवाल यह है कि वह विश्वास किसके प्रती है क्या विश्वास आपके साथ चलने के बारे में है या विशय पर अपने स्वेम के ग्यान पर विश्वास है क्या यह उन्होंने पहले कहीं सुन रखा है जिस प्रिष्ट फूमी में इसका प्रयोग किया जाता है उसी से इसका सही जवाब मिलता है कोट की जेब, पैंड की जेब, गेरेबान के मोड में से अंगुठे बाहर निकल सकते हैं बाहर निकले अंगुठे से स्रिष्टता पूर्ण रुख का संकेत मिलता है विश्वास पूर्ण और ठंडा जो मिनार की तरह का संकेत होता है अपने श्रोताओं के सामने इस संकेत का प्रयोग करना समस्दारी नहीं होगी क्यूंकि इसे घमंडी या अख़ड व्यवहर माना जा सकता है साथवा, दोनों हाथ सिर के पीछे ऐसा आम तोर पर पुरुष करते हैं जिससे यह संप्रिसित होता है मैं इसके बारे में सब कुछ जानता हूँ मुझे सब मालूम है आप इस वेक्ती से इस तरह का सवाल पूर सकते है मुझे लगता है कि आप इस बारे में कुछ जानते हैं क्या आप मुझे अपना अनुवह बताना चाहेंगे इसका परिणाम या तो सहीयोग या फिर वाद दिवाद होगा जो इस बात पर निर्भर करता है कि संकेत किस प्रिष्ट भूमी में दिया गया है नकारात्मक देह संकेत पहला आलोचनात्मक मुल्यंकन यह संकेत काफी इस्तमाल होता है और इससे शुरुताओं के आलोचनात्मक विचारों का प्रदर्शन होता है तरजनी उंगली गाल के उपर टिकी रहती है अंगुठा चुद्डी को सहरा देता है और मद्यमा उंगली या तो मुह पर या मुह के आस्पा सोती है आपका विचार क्या है? इस तरह का सवाल उस वैक्ति की भावनाओं को सामने ला सकता है दूसरा काल्पनिक रोवां चुनना यह बताता है कि जो कुछ भी कहा जा रहा है वैक्ति उस से असमत है जब वैक्ति काल्पनिक फाहा या रोवां चुन रहा होता है तो वै दूसरी और देखने लगता है इस तरह के वैक्ति से मुझे लगता है आप कोई पूश्न पूछना चाते हैं जैसे सवाल पूछना ठीक रहेगा तीसरा, कॉलर खीचना जब कोई चुपचाप गुस्सा होता है विचलित होता है या दोखा देता है तो उसकी गर्दन में संस्तनाहट या जुनजुनी का एहसास होता है इस परस्थिती में उस व्यक्ति की इक्षा होती है कि वह गर्दन से कॉलर को खीच कर अलग कर ले इस तरह के व्यक्ति से या सवाल पूछना ठीक रहेगा इस बारे में आपके क्या विचार है चौथा, गर्दन में दर्द यह अभिवक्ति पूरी तरह बताती है कि यहां क्या हो रहा है बढ़ते हुए तनाओ या बढ़ती हुई कुन्ठा के कारण आदमी अपनी गर्दन के पीछले हिस्से को सहलाता या ठोकता है ताकि वहां उट रही जुन्जुनी के एहसास को शांत किया जा सके यह एहसास तब होता है जब कोई शब्दस आपकी गर्दन में दर्द पैदा करता है यह गर्दन में छोटी इरेक्टा पिलर मांस्पेशी की गतिवीद्यों के कारण पैदा होता है यह चिडाने वाला संकेत उस व्यक्ति द्वारा दिया जाता है जो खुद को आपसे बहतर समझदार अमीर या स्मार्ट समझता है इसके साथ ही ऐसे व्यक्ति अक्सर अपने पैरों के तलवे को उठा कर अपना कद बढ़ाने का प्रयास भी करता है दिमाग जब कोई चीज नहीं देखना चाता तो वह आँखों को बंद कर लेता है हो सकता है वह व्यक्ति आपको हिकारत की नजर से देख रहा हो चटवा कुरसी पर पैर रखना इसके कई अर्थ होते हैं पहला यह की व्यक्ति आराम दे हैं और आत्न विश्वास से पूर्ण है विशेश कर जब वह कुरसी उसकी नहो दूसरी और यह उसकी छेत्री सीमा का संकेत भी हो सकता है क्योंकि वह कुरसी के उपर पैर रखकर उस पर अपना हग जता रहा है समग्र रुक आराम दे उदासीनता का संकेत है सात्वा कुरसी पर पैर फैला कर बैठना यह विशेश तोर पर एक पुरुष संकेत है क्योंकि यह अधिकार या सृष्टता का थंदेश प्रेशित करता है कुर्सी की पीट संभावित खत्रे की रक्षा करती है और पैर फैलाना पुरुष का प्राचिंतम अधिकार संकेत है हाथ मलने की गती से व्यक्ती की संभावित भावनाओं का पता चलता है तेजी से हाथ मलने वाला वैक्ति किसी बात के परेडाम के प्रती रोमान्चित अनुभाव करता है धीमे धीमे हाथ तब मले जाते हैं जब उस वैक्ति को चर्चा में लाव होने या पैसे मिलने की आशा होती है एक सामान्य संकेत समू इस द्रिश्य में दाई और बैठी महिला ने आलोचनात्मक मुद्रा अपना रखी है और बाई और बैठा आदमी खुली हतेलियों का प्रयोग करके और आगे की और जुक कर उससे बाते करने का प्रयास कर रहा है केंदर में बैठा वेक्ती मिनार संकेत का प्रयोग कर रहा है और अपने आक्रामक पैर की इस्थिती से विश्वास पूर्ण और आश्वस्त रुख प्रदर्शन कर रहा है आकरी शब्द देवासा को समझना किसी पहली की तरह लगता है हमें से अधिकतर के पास ये भाशा तुकड़ तुकड़ो में आती है पर हम उन्हें पूरी तस्वीर में नहीं जमा पाते देवासा का पहला निया हमेशा याद रखें अकेले संकेत की कभी व्याख्या न करें हमेशा समुहों का ध्यान रखें इस बात को सुनिश्चित कर लें कि सभी संकेतों की प्रिष्ट भूमी और सांस्कृतिक विबिन्नताओं का ध्यान रखा गया हो देवाशा पढ़नी की योगिता का मतलब है कि हम प्रती दिन की स्थितियों में साफ नजर आने वाली चीजों को पढ़ सकें अब अगले चितर को देखें आपको क्या नजर आता है समापन आपने कितनी बार किसी को उच्च इसतरीय नेटवरकर के बारे में या कहते सुना है उसमें कुदरती प्रतीबा है या वह जन्मजाद सेल्समेन है आपने किसी डौक्टर या इंजीनिएर के बारे में फृटरती प्रतीबा वाले इंजीनिएर या जन्मजाद फार्मासिस्ट या जन्मजाद डौक्टर वाक्यांस नहीं सुना होगा हम जानते हैं कि ये व्यवसाहे विज्ञानिक विज्ञान एक दक्षता या तकनीक है जिसे क्रमबंद अध्यन के द्वारा प्राप्त किया जाता है और जो निसकर्ष, प्रयोग और मानक पर आधरित होती है उच्च इस तरिये नेटवर्क कारिकरता कुदरती प्रतिभावाला या जन्मजात नहीं होता उच्च इस तरिये नेटवर्किंग एक विज्ञान है एक सीखने की कला है जो दूसरे विज्ञान की ही तरह है यह पुस्तक आपको कई शशक्त तकनीके प्रदान करती है और यह सिखाती है कि आप इसका किस तरह प्रयोग कर सकते हैं किस तरह अपनी प्रगती को माप सकते हैं या उसमें सुधार कर सकते हैं और लोगों से बात करते समय किस तरह से ध्यान दे सकते हैं नेटवर्किंग का विज्ञान यह सीखने वाली कला है जिसमें दूसरे विज्ञानों की तरह ही पूर्ण निष्ठा, लगातार मेहनत और सतत अभ्यास की आवशक्ता होती है सफलता की यातरा में नेटवर्क कारकरता के सामने उत्पन होने वाली सबसे बड़ी चुनुतियों में से एक है नकारात्मक प्रतिकिर्या के प्रती अती समवेदन शीलता जब आप इस पुस्तक में दी गई तकनीकों का प्रयोग करते हैं तो आपकी समझ में आएगा कि हर हां आपके लक्षियों को प्राप्त करने के दिशा में एक सकारात्मक कदम है आपके आउसत को बनाय रखने में आपके सामने यह बारवार सिद्ध होता रहेगा यह पुस्तक कैसे करें के रहस्य से बताती है जो कईयों के लिए सबसे बड़ी बादा है अब बाकी आप पर है नेटवर्क मार्केटिंग बिजनस बिना शोर शराबे या विज्यापन के लगबग रातो रात विक्सित हुआ है और अंततह यह सबसे बड़ा बिजनस सिस्टम बन सकता है इसकी सफलता वितरन तंतर पर निर्भर करती है जो पूरी तरह अपने शदस्यों के उत्साह के बलबूते पर ही चलता है या मनुश्य के दिमाग द्वारा सोचे गए सरवादिक, महतपूर्ण और व्यापक अवसरों में से एक है इस पुस्तक में आपको ऐसी कई कुझी मिलती है जिसमें आप स्तंतर के खजाने के तालों को खोल सकते हैं और आप सफलता की ओर तेजगती से आगे बढ़ सकते हैं इस पुस्तक में बताई गई हर बात आजमाई हुई है इसका परिक्षण किया गया है और इसके तत्काल परड़ाम मिलते हैं हर चीज काम करेगी बसरते कि आप काम करें सफलता की चोटी पर पहुंचने के लिए अब किसी बहाने की गुंजाईश नहीं है इसलिए अपने लक्ष बनाएं और उनकी ओर बढ़ें एलन पीस